मिस्टर अमिताभ बच्चन वो पैच यूज़ करते हैं, कपिल शर्मा पैच यूज़ करते हैं। Hair transplant में रणबीर कपूर काफ़ी फेमस हैं, सलमान खान।
कितने घंटे लगे सहवाग के Hair transplant?
5 घंटे।
गुलशन ग्रोवर साहब तो एक्टर हैं, वहां पर क्या एक्सपीरियंस रहा, कैसा रहा आपका Hair transplant का?
जी। मिस्टर ग्रोवर से मैंने ये पूछा कि आप क्यों कराना चाहते हो अब? जी।
कुछ महीनों पहले दिखा था धोनी के यहाँ के बाल जो थे वो गायब नजर आ रहे थे, और फिर अभी उन्होंने रिसेंटली एक एड शूट किया जिसमें उनके बाल काफी सिल्की, स्मूथ, काफी बड़े और बहुत अरसे के बाद हमें वो पुराने धोनी वाले बाल दिख रहे थे जैसे एक जमाने में जिसके मुशर्रफ साहब ने।
लंबे वाले, हाँ, हाँ, हाँ।
ये पीआरपी है, ये Hair transplant है, या वो कुछ जुगाड़ है जिसको आपने यूज किया है जिसकी वजह से वो परमानेंट शूट के लिए केवल दिख रहा है?
हाँ।
क्या मास्टरबेशन से बाल झड़ते हैं?
मास्टरबेशन को लेके खासतौर से न सिर्फ Hair Loss, बहुत सारी मिथ है।
Hair transplant क्या रिस्की है?
Hair transplant is a safe procedure.
ऐसे नाखून रगड़ने से बाल लौट आते हैं?
नहीं, वैसे नहीं, इतना आसान होता तो फिर तो जेफ बेजोस के भी बाल होते।
Hair transplant से लोगों की डेथ की खबरें आई हैं, क्योंकि मैंने भी अपने टाइम में सुनी है कि फलाना लड़का गया Hair transplant कराने, डेथ हो गई। इसके पीछे रीजन क्या होता है? इंडिया में क्वालिटी कमी होना,
इंडिया में ही से ये रिपोर्टेड है डेथ्स, और ये 3 या 4 डेथ्स रिपोर्टेड हैं। ये सारे Hair transplant के ब्लैक मार्केट में, जहाँ पे डॉक्टर था ही नहीं, सैलॉन्स में Hair transplant हो रहा है।
हाथों में आप कंघी करते बाल टूट कर आ गए, नहा रहे हैं या तकिए के नीचे बाल टूटे हुए पड़े हैं, वो सही टाइम है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
बाल गायब हो जाए वो सही टाइम है।
हम्म, हम्म।
Hair transplant करवाने का सबसे सही समय क्या है, कब आपको रियलाइज हो करवाना है? से बात हो रही थी सरसों का तेल, गांव में अक्सर लोग कहते हैं कि सरसों का तेल लगाइए तो बढ़िया घने बाल होते हैं, और कई बार लोग उदाहरण देते हैं कि गांव में देखिए लोगों के बाल कम झड़ते हैं, शहरों में ज्यादा झड़ते हैं।
जी। हम्म। जी। जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
तो सरसों के तेल लगाने से बाल वाकई में बचते हैं या इस ये मिथ है? हेयर ट्रीटमेंट की मेडिसिन लेते हैं तो आपकी सेक्सुअल लाइफ पे फर्क पड़ता है और लोग कतराते कि नहीं जाएंगे यार हम।
हाँ। हाँ, तो फिर कुछ
महिलाओं में Hair transplant का क्या सिस्टम है, कितने स्टेजेस हैं? सवाल ये कि Hair transplant में पैसा कितना लगता है और क्या पैमाना है उस पैसे के लगवाने का?
हाँ।
बाल के हिसाब से है, डेंसिटी के हिसाब से है, टकलेपन के हिसाब से है, और कितना खर्च एक आम आदमी अफोर्ड कर सकता है?
हाँ, हाँ। हाँ।
जाने कहां गए वो दिन जब तुम हम पर जचा करते थे और हम तुम पर फिदा हुआ करते थे। अब तो बस यादें ही यादें हैं और उन यादों को याद करके हम किलसा करते हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं शुभांकर और बतकही या बात कही के सेकेंड एपिसोड में आपका स्वागत है। एक सवाल आपसे भी है कि क्या कभी आपने ये नोटिस किया कि हिंदी फिल्मों में जो गाने होते हैं वो अक्सर जुल्फों को लेकर होते हैं? काली काली जुल्फों या काली नागिन के जैसे जुल्फों, या शाहरुख खान की वो लाइन कि तेरी जुल्फों की लहराती अंगड़ाइयों को नहीं भूलूंगा मैं, या ये रेशमी जुल्फें, या बादलों में छुप रहा है चांद अपनी जुल्फ की घटा से पूछ लो। ये इसलिए होता है क्योंकि एक जमाने में लोगों का सपना होता था रोटी कपड़ा मकान, लेकिन जब तीनों आ जाती है तो उसके बाद लोग चाहते हैं बाल की दुकान, और जिसको नहीं होती है उसका कॉन्फिडेंस गिर जाता है। और अ, इंडिया में सेक्स और बाल, मेरा ये मानना है कि इन दो को लेकर सवाल बहुत है, लेकिन अफवाहें उतनी हैं। और आज सारी अफवाहों क्लियर करने के लिए मेरे साथ Dr.Gaurang कृष्णा है, Hair transplant surgeon है। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Shubhankar.
और शुरुआत वहीं से कि एक सेक्स और दूसरा हेयर, सबको परेशानियाँ हैं, हर दूसरे घर में लोगों के जहन में सवाल है। चलिए एक टॉपिक को लेकर तो फ़िल्म बना दी गई ओएमजी, बिहार के मुख्यमंत्री जी ने भी सार्वजनिक तौर पर काफ़ी कुछ कह दिया। लेकिन हेयर को लेकर बहुत सारे मिसकंसेप्शन है, लोगों को डर लगता है, लोग बहुत सारी बातें करते हैं। तो पहला बेसिक क्वेश्चन तो यही है कि आ, कितने ऑकवर्ड सवालों का सामना आप करते हैं as a hair surgeon, hair transplant surgeon?
नहीं, ये बड़ा मतलब अच्छी बात बताई आपने, क्योंकि as a as a doctor हमें लगता है कि सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, सब तो है, बट अभी भी इतने ज़्यादा मिसकॉन्सेप्शन है और अटपटे, और जो मतलब पेश-, पेशेंट्स के लिए अटपटे नहीं है, उनका जेन्युइन एक थॉट है ये, लेकिन as a, as a serve, as a doctor में कई सवाल बड़े मतलब फनी भी और कई बार
नहीं तो ये नाखून आप भी रगड़ते हैं? ऐसे नाखून रगड़ने से बाल लौट आते हैं?
नहीं, वैसे नहीं, इतना आसान होता तो फिर तो जेफ बेजोस के भी बाल होते।
हाँ, मतलब पैसों से, लेकिन पैसों से बाल आ जाते हैं।
पैसों से अब बाल आ जाते हैं।
अच्छा, एक सवाल मेरे जहन में बार बार आता है, जैसे मैं आ, किसी के सामने हेयर ट्रांसप्लांट का ज़िक्र करते हैं, सो एक बाल कॉन्फिडेंस सबको देते हैं, लेकिन हेयर ट्रांसप्लांट कराने में लोग कतराते बहुत हैं, बहुत कतराते हैं।
हम्म।
शायद जहन में डाउट बहुत सारे हैं पैसों को लेके कि पैसे बहुत लगते होंगे, सेफ्टी को लेके अफवाहें बहुत सारी हैं कि डेथ हो जाती है या कुछ और हो जाता है।
हम्म, बिल्कुल। जी।
सो मोस्ट ऑकवर्ड क्वेश्चंस क्या आपने किए, उसमें कुछ क्वेश्चंस हमने बनाए वो हमसे पूछेंगे, लेकिन सबसे बेसिक लोग जब आते हैं आपके पास तो क्या वो डरे सहमे रहते हैं बात करने के लिए?
हाँ।
क्योंकि मुझे लगता है कि सेक्स सेक्स क्लिनिक की तरह यहाँ भी लोगों के हाव भाव या चोरी छिपाना कि बताना मत मेरे बाल नकली हैं असली है।
हाँ, हाँ, ये रहता है। और जो ऑकवर्ड क्वेश्चन जो है हेयर ट्रांसप्लांट के सबसे कॉमन होता है कि क्या हमारे कोई ब्रेन में तो प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी। तो ये बड़ा ऑलमोस्ट एज इन 50% लोग पूछते हैं कि कहीं हमारे ब्रेन में तो सर पे सर्जरी हो रही है, पेशेंट नहीं तो उनके पेरेंट्स का ये सवाल रहता है। तो ऐसा कुछ होता नहीं है क्योंकि ब्रेन तो बहुत डीप है और हमारा जो प्रोसेस है हेयर ट्रांसप्लांट को काफ़ी सुपरफिशियल है। लेकिन ये काफ़ी कॉमन सवाल रहता है कि कहीं ब्रेन में हमारे डैमेज तो नहीं हो जाएगा। और एक दो जो एपिसोड्स हुए हैं एक्सीडेंट्स के हेयर ट्रांसप्लांट में, तो वो काफ़ी लोगों का क्वेश्चन होता है।
नहीं तो जो ये हेयर ट्रांसप्लांट से लोगों की डेथ की खबरें आई हैं, क्योंकि मैंने भी अपने टाइम में सुनी है कि फलाना लड़का गया हेयर ट्रांसप्लांट कराने, डेथ हो गई, तो इसके पीछे रीजन क्या होता है? इंडिया में क्वालिटी कमी होना, क्योंकि एक्टर्स ने सारे करवा रखे हैं, तो फिर डेथ क्यों होती है?
जी। नहीं, तो ये hair transplant by and large बहुत सेफ प्रोसीजर है। तो मेरा ये जवाब है कि देखिए, डेथ्स तो आप कार चला रहे हैं तो एक्सीडेंट्स हो जाते हैं, बट अगर आप नॉर्मली कार चला रहे हैं तो एक्सीडेंट नहीं होगा। आप बहुत ज़्यादा ड्रग के, अल्कोहल के इन्फ्लुएंस में बेतहाशा होकर चलाएंगे तो एक्सीडेंट हो सकता है। फिर भी एक्सीडेंट होगा, गाड़ी टूट जाएगी, बट जान जाना फिर भी बहुत रेयर है। हेयर ट्रांसप्लांट में एग्जैक्टली यही होता है, प्रोसेस बहुत सेफ है, बट जो हमारे जो अनफॉर्चुनेटली इंडिया में ही से रिपोर्टेड है डेथ्स, और ये 3 या 4 डेथ्स रिपोर्टेड हैं, ये सारे हेयर ट्रांसप्लांट के ब्लैक मार्केट में, जहाँ पे डॉक्टर था ही नहीं, सैलॉन्स में हेयर ट्रांसप्लांट हो रहा है, जहाँ पे हाइजीन का कोई लेना देना नहीं है, अनेस्थीसिया कैसे देना है, कहाँ देना है, कुछ लेना देना नहीं है।
मतलब देसी भाषा में कहें तो झोला छाप डॉक्टर जैसे हम कहते हैं, वैसे ही हेयर के झोला छाप डॉक्टरों से अगर आप हेयर ट्रांसप्लांट करवाएंगे तो आपके डेथ चांसेस हैं, otherwise it's very secure.
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। जी। जी, जी। Very very safe. मतलब रेयरेस्ट ऑफ रेयर है कि मतलब जो झोला छाप है वो भी बिल्कुल नशे में अगर ट्रांसप्लांट करेंगे हेयर ट्रांसप्लांट, तभी कुछ इस तरह का हो सकता है।
ये बड़ी बात आपने कही, इससे लोगों के जहन में डर खत्म होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन लोगों के सवाल हमने सोचा, क्योंकि लोगों के मन में झिझक होती है हेयर ट्रांसप्लांट को लेकर, बहुत सारे सवाल होते हैं। आ, सो अगर किसी आदमी को हेयर ट्रांसप्लांट करवाना हो, और ये बहुत कॉमन सवाल है, हाथों में आप कंघी करते हैं बाल टूट कर आ गए, नहा रहे हैं या तकिए के नीचे बाल टूटे हुए पड़े हैं, वो सही टाइम है, बाल गायब हो जाए वो सही टाइम है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
हेयर ट्रांसप्लांट करवाने का सबसे सही समय क्या है, कब आपको रियलाइज हो करवाना है?
ये भी बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है और आई एम सो हैप्पी कि आपने क्वेश्चन पूछा। आजकल हेयर ट्रांसप्लांट पॉपुलर हो गया, लोगों को लगता है कि बस बाल टूटे नहीं कि अब हम ट्रांसप्लांट कराएं। ये गलत है। ट्रांसप्लांट तब कराया जाता है जब बॉल्डनेस आ जाए, कोई एरिया बॉल्ड हो गया, आपका माथा चौड़ा दिखने लग रहा है, आपका यहाँ पे एरिया बॉल्ड हो गया है, तो अगर कोई ऐसा एरिया आपके सर पे बना है जहाँ पे बाल खत्म हो गए हैं, तब ट्रांसप्लांट का टाइम है। थोड़े से बालों के झड़ने के लिए या बालों के पतले होने के लिए ट्रांसप्लांट नहीं होता है, उसके लिए दवाइयाँ या नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट दिया जाता है।
एक सवाल अ, मेरे मन में बार बार आता है और क- मैंने कई सारे डॉक्टर से बात हो रही थी, सरसों का तेल गांव में अक्सर लोग कहते हैं कि सरसों का तेल लगाइए तो बढ़िया घने बाल होते हैं, और कई बार लोग उदाहरण देते हैं कि गांव में देखिए लोगों के बाल कम झड़ते हैं, शहरों में ज्यादा झड़ते हैं।
हम्म, जी। हम्म, जी। जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
तो सरसों के तेल लगाने से बाल वाकई में बचते हैं या इस ये मिथ है?
हम्म। नहीं, ये मिथ है, ये हमारे लिए कल्चरल थिंग है हेयर ऑयल। तो बाल जब सरसों का तेल हो, नारियल तेल हो, ऑलिव ऑयल, रोगन बादाम का तेल हो, इससे हमारी जड़ों पे कोई फर्क नहीं पड़ता और ये श्योर है कि
नहीं, हमारी मम्मी ने बाबा रामदेव के बहुत सारे रोगन बादाम खरीद खरीद के
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल, मतलब फर-, फर्क, फर्क नहीं पड़ता है।
आप कह रहे फर्क ही नहीं पड़ता?
तो हमने ये जो विज्ञापन और ऐड देखते हैं कि, अ, तेल जड़ों में जाके उसको पोषण दे रहा है, ऐसा कुछ होता नहीं है, क्योंकि तेल इतना मॉलिक्यूल इतना हैवी होता है कि वो स्किन को पेनिट्रेट नहीं कर सकता। तेल का काम है बालों को कंडीशन करना, चमक लाना, रूखे बालों के लिए तेल है। तो जो हमारा जो है ना सर पे चंपी करना, उससे कुछ नहीं होता। बालों का तेल लगाना है ऊपर ऊपर बालों पे लगाए वो ठीक है, आ, जिनके रूखे बाल हैं उनको वो लगाएं, लेकिन बालों का झड़ना तेल लगाने से ना बढ़ता है ना कम होता है।
नहीं, फिर मैं इस क्वेश्चन को दोहरा रहा हूँ।
हम्म।
गांव देहात में, छोटे शहरों में अक्सर दादी, नानी, मम्मी सरसों का तेल जो है वो चंपी करती हैं, या अब कई लोग कहते हैं कि नारियल का तेल शुद्ध होता, सरसों शुद्ध मिलता नहीं है, या रोगन बादाम या कोई और बादाम के तेल जो आते हैं थोड़े से प्रीमियम हो आते हैं वो लगाते हैं।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हाँ, हाँ।
तो आप क्या उनका कोई असर बालों पर होता है या कोई असर नहीं होता है?
सो बालों के झड़ने पे चाहे जो मर्जी हम तेल लगा रहे हैं उसका जीरो असर है, कुछ भी नहीं उसका असर होता है, सिर्फ चमक आती है बालों में।
ये बहुत बहुत शॉकिंग है, क्योंकि हमारे यहाँ लोग रात को तेल लगाते हैं, सुबह धोने का आता है।
हाँ। हाँ, ये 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 सब सबसे बड़ी गलती है कि आप बालों में रात भर तेल लगा के छोड़ेंगे तो फायदा कुछ नहीं है, नुकसान है, डैंड्रफ और फंगस मिलेगा आपको। तो ये एक हमारे लिए कल्चरल चीज़ है और अब ये डिबेटेबल नहीं है। ये श्योर है कि ज़्यादा तेल लगाने से कोई कुछ भी फायदा नहीं होता है Hair Loss पे। तो एक हमारे एक प्रथा चली आ रही है, अब दादियों ने, हमारी दादी, हमारी नानी में भी हमें खूब सारा तेल लगाया है, तो वो ठीक है, लेकिन अ, अगर आप कोई प्रो सिर्फ तकिया गंदी होगी और फंगस आ सकता है अलग, ये भी हो सकता है।
मतलब सिर्फ तकिया गंदी होगी और कुछ नहीं होगा, नुकसान है उसका उल्टा।
नुकसान है नुकसान है, पर्टिकुलरली जिनको डैंड्रफ इश्यूज़ हैं, फंगल इन्फेक्शंस हैं, तो वो लोग और तेल लगाते हैं क्योंकि रूखा अ, रू, रूसी झड़ती है, तो और तेल लगाते हैं कि हमारी रूसी ठीक होगी। उससे वो काउंटर प्रोडक्टिव होता है क्योंकि उससे और फंगस बढ़ता है और अ, अ, आपकी डैंड्रफ की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। तो तेल लगाने का सही तरीका ये है कि आप ऊपर-ऊपर से लगाएँ आधे घंटे के लिए, उसके बाद उसको धो लें। तो जो काम करना है तेल को बालों में चमक लाना, इतनी देर में हो जाता है काम।
अच्छा, एक सवाल और, आपने डैंड्रफ का जिक्र किया। डैंड्रफ सर में कई बार हमने देखा पपड़ी जम जाती है और वो बाल टूटने की बहुत बड़ी वजह होती है, और कई लोगों के साथ इतने इश्यूज होते हैं कि वो कोई भी शैम्पू ट्राई करते रहे, पचास चीजें वो दादी नानी के नुस्खे लगाते हैं, वो एक बहुत सीरियस इशू होता है, वो कैसे हम दूर करें?
जी। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। तो तो ये इस प्रॉब्लम को कहते हैं सेबोरिक डर्मेटाइटिस। तो ये अगेन एक काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है। तो इसमें हमें एक सही मेडिकेटेड शैम्पू, अगर माइल्ड है, ज़्यादा है तो कुछ लोशंस आते हैं, एंटी फंगल लोशन, बहुत ज़्यादा है तो एंटी फंगल टैबलेट्स हम लोग यूज़ करते हैं। प्रॉब्लम ये है कि ये जड़ से ख़त्म नहीं हो सकती प्रॉब्लम, क्योंकि ये फंगस हवा में है। तो हमें आपका जो भी आपके डॉक्टर उनसे अ, डिस्कस करके एक सही ट्रीटमेंट प्लान बना लेना चाहिए और उसको फॉलो करना चाहिए, जिससे आपकी चीज़ें अ, कंट्रोल में हो जाती हैं। इस केस में जो नुस्खे हैं, हमारे पुराने इंडियन नुस्खे हैं, जैसे दही लगा लेना, नींबू लगा लेना, ये सारी काम की चीज़ें हैं क्योंकि इनके एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो ये सही है टाइम टू टाइम यूज़ करना इस प्रॉब्लम
ठीक है, अब बाल टूटने लगे, सारी चीजें होने लगी, जहन में ख्याल आया कि रोकें कैसे।
में। हम्म।
सो, आपके पास मान लीजिए कोई एक लड़का आया जिसके बाल, जैसे मेरे बाल हैं, मेरे बाल अभी गायब नहीं हुए, मेरे बाल काफी हैं लेकिन डेंसिटी कम हो गई है, पतले होने लगे हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म।
सो, ये बाल हम कैसे बचाएं? क्योंकि फैमिली में भी हमारी एक ट्रेड है कि पिताजी के यहाँ तक गायब था, दादाजी के गायब था, सो हम ये मानकर बैठे कि दस साल बाद शायद हमारा भी गायब होगा।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो अगर हमें वो गायब ना करना हो और हमें खूबसूरत दिखना हो, हैंडसम लगते रहना हो, तो हम कैसे बचाएं इस बाल को?
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। ऑलवेज, हाँ। तो यही सबसे कॉमन रीज़न है जो हमारा हेयर फॉल जिसको हम बोलते हैं बालों का, तो ये मेल पैटर्न Hair Loss है जो फैमिलीज में चलता है। तो इसमें जो ये हो रहा है ये जीन्स का और लाइफस्टाइल का, इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन है। तो जीन्स का हम ज़्यादा कुछ अब कर नहीं सकते, लेकिन हमारे पास कुछ दवाइयाँ हैं तो फादर हम नहीं चुन सकते, हमें चुना गया है।
हम मतलब फादर हम नहीं चुन सकते हैं।
तो हाँ, तो ये जीन्स का जो चक्कर है वो थोड़ा सा चेंज करना मुश्किल है, तो इसलिए जो इसका ट्रीटमेंट है वो चलता रहता है। और इसके लिए कुछ दवाइयाँ होती हैं, मेडिकल लोशंस होते हैं, आजकल क्लिनिक बेस्ड ट्रीटमेंट जैसे पीआरपी, एक्सोसोम्स, कई सारे ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं, लेजर्स करते हैं, जिससे बालों को स्टिमुलेशन मिलता रहता है।
अब इसमें भी एक क्वेश्चन आया, आ, लोगों के मन में एक डाउट ये है कि अगर आप हेयर ट्रीटमेंट की मेडिसिन लेते हैं तो आपकी सेक्सुअल लाइफ पे फर्क पड़ता है, और लोग कतराते कि नहीं जाएंगे यार हम।
हाँ। हाँ, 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 हाँ। ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम लोग फेस करते हैं और ये पार्शियली सच भी है, क्योंकि जो हॉर-, जो बाल हमारे जा रहे हैं वो हमारे मेल हार्मोन की वजह से जा रहे हैं, डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन की वजह से जा रहे हैं। तो अगर हमें बालों को रोकना है तो हमें इसके लेवल को बॉडी में कम करना पड़ता है। उसके लिए हम लोग एक दवाई यूज़ करते हैं तो उसमें 4 से 5% लोगों में आती है प्रॉब्लम। लेकिन अच्छी बात यह है कि दवाई बंद करते ही प्रॉब्लम एक हफ्ते में ठीक भी हो जाती है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि Hair Loss रोकने के लिए जो दवा खाते हैं उसको खाने से आप नपुंसक नहीं बन जाएँगे। तो एक पर्टिकुलर दवाई का पीरियड है जो उस पर असर करेगा, उसके बाद जब वो दवा बंद होगी बाल ठीक हो जाएँगे, आपकी लाइफ नॉर्मल हो जाएगी।
नहीं बन जाएँगे। ये हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप इमीडिएटली बंद करेंगे। तो मेरा तो ये मानना है कि बाल रहे ना रहें, हमारा बॉडी फंक्शन सारे अच्छे चलते रहें। तो अब किस्मत की बात है कि आप 95% ना के 5% में हाँ, बंद कर दीजिए थोड़ा।
और या ब्रेक, या ब्रेक ले लीजिए कि थोड़े टाइम हैंडसम दिखना है तो उसके लिए कुछ कुर्बानियां देनी पड़ती थो, थोड़े समय के लिए।
हाँ, नहीं, नहीं, नहीं। मे मेरे हिसाब से वो कुर्बानी नहीं देनी चाहिए, बाल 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 हमें चाहिए ही।
सो ये कैसे पता लगेगा? मान लीजिए कोई बैचलर लड़का है, आप आपने मेडिसिन के लिए ऑप्ट किया, सो लॉन्ग टर्म इंपैक्ट उसका नहीं कि आपने कोई मेडिसिन ली, आप कह रहे हैं कि सेक्सुअल लाइफ पर लॉन्ग टर्म में इंपैक्ट पड़ता है चार पांच परसेंट लोगों में, हो सकता है शायद ज्यादा पड़ता है, दस परसेंट तो मान लेते हैं एक अप्रोक्सीमेट।
हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ।
सो क्या वो बंदा जिसके ऊपर इंपैक्ट पड़ रहा है, मान लीजिए वो बैचलर है, वो कंज्यूम करना चाह रहा है, इक्कीस साल उम्र है कि बाल चले जाएँगे, नुकसान है, शादी ब्याह नहीं होगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि लॉन्ग टर्म में इंपैक्ट हो जाएगा वो?
हुँ। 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 हुँ, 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 हुँ। ये और अच्छी बात यह है कि ये मेडिसिन काफ़ी टेस्टेड है, 30 साल पुरानी मेडिसिन है, बार-बार 10-10 साल पुरानी अ, लॉन्ग स्टडीज़ हो चुकी हैं इसके बारे में, तो लॉन्ग रन में कोई साइड इफेक्ट नहीं है। फर्टिलिटी में, स्पर्म काउंट में, बच्चे होने में प्रॉब्लम नहीं है। सेक्सुअल परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम आ सकती है, सेक्सुअल इंटरेस्ट में प्रॉब्लम आती है, और अगर वो बैचलर भी है तो भी एक नॉर्मल मेल को ये पता चल जाता है कि बॉडी में प्रॉब्लम आ रही है, तो जैसे ही पता चलता है दवाई बंद हो जाती है।
तो फिर उसके अल्टरनेटिव क्या है?
तो फिर हम लोग नॉन हार्मोनल ट्रीटमेंट पे जाते हैं, जिसके रिजल्ट्स शायद उस दवाई जितने अच्छे ना हो, लेकिन साइड इफेक्ट उनमें नहीं होता, तो उसमें थोड़ा सा अ, खर्चा भी ज़्यादा लगता है।
Okay, सो आसान शब्दों में ये है कि सबसे अच्छा तरीका वो दवाइयां जो आप बता रहे हैं,
तो फिर हम लोग नॉन हार्मोनल ट्रीटमेंट में जाते हैं। बेस्ट, मेरे हिसाब से बेस्ट है वो। सस्ता, सुंदर, टिकाऊ, साइंटिफिक।
सस्ता। अच्छा, Hair transplant को लेकर एक मिसकंसेप्शन बहुत है, कुछ लोग यार ऐसे कहते हैं कि यार एक बाल जो है वो दस हजार का लगता है, <laughs> या इतना बाल लगाओ तो लाखों रुपए खर्च होते हैं, उतना पैसा कहाँ से लाएँगे।
सस्ता। हाँ।
सो सवाल ये कि Hair transplant में पैसा कितना लगता है और क्या पैमाना है उस पैसे के लगवाने का, बाल के हिसाब से है, डेंसिटी के हिसाब से है, टकलेपन के हिसाब से है, और कितना खर्च एक आम आदमी अफोर्ड कर सकता है?
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल। देखिए पहले 10-15 साल पहले क्योंकि ट्रांसप्लांट इतने ज़्यादा होते नहीं थे, टाइम बहुत ज़्यादा लगता था, तो कॉस्ट भी ज़्यादा आती थी। अब टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी हो गई है, हमारी एफिशिएंसी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि ये काफ़ी अफोर्डेबल हो गया है। और अब ये सेलिब्रिटी के लिए ट्रीटमेंट नहीं है। अब आम इंसान और क्योंकि अम, अ, बालों को आप देखिए, ये अब आप खुद इमेजिन करो किसी यंग लड़के में, बी-, 25 साल के लड़के में बॉल्डनेस आ जाए तो प्रॉब्लम है वो। तो अब इतनी वॉल्यूम हमारे पास आ गई है, एक्सपर्टीज इतनी ज़्यादा आ गई है कि ट्रांसप्लांट काफ़ी हद तक अफोर्डेबल हो गया है। अभी भी महँगा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। एक एवरेज ट्रांसप्लांट में 2 से 3 लाख रुपए अगर आप अच्छी जगह से करा रहे हैं तो ये खर्चा आ जाता है। लेकिन लॉन्ग रन में अगर आप देखें तो ये most of the time once या twice in a life procedure है, तो आप इतना जनरली लोग कर लेते हैं।
नहीं तो अब क्वेश्चन ये है कि हम खबर सुनते थे कि फलाना आदमी, जैसे आज भी क्रिकेट में हम देखते हैं कि यहाँ चोट लगी, इंग्लैंड में ट्रीटमेंट कराने पहुँच गए।
हम्म। हम्म, हम्म।
सो Hair transplant इंडिया में क्या इतना सुटेबल है या सिक्योर है कि इंडिया में लोग भरोसा करे करवा सकते हैं, या आज भी जो बड़े लोग हैं वो बाहर करवाते हैं?
नहीं, इनफैक्ट तो ये पैराडाइम शिफ्ट हो गया है।
Hair transplant बहुत लेबर इंटेंसिव वर्क है और हमारे पास वो डेमोग्राफिक्स हैं कि हम best quality treatment at a much affordable cost अपने पेशेंट को दे सकते हैं। और इसी वजह से सिर्फ इंडियन पेशेंट, अब वो ज़माना चला गया कि इंडिया के लोग बाहर जाके करवाते हैं, अब बाहर के लोग यहाँ पे आके करवाते हैं क्योंकि उनको वही क्वालिटी में भी better quality less than half of the cost में मिलती है। और इसी वजह से जो इंडियन हमारे जो संपन्न लोग हैं, जो बाहर जाके करना अफोर्ड कर सकते हैं, वो भी इंडिया में कराते हैं क्योंकि उनको पता चल गया कि वही क्वालिटी मिलेगी और अपने घर का आराम मिलेगा।
सो, अब एक सवाल मेरे जहन में आ रहा, आपने कहा संपन्न लोग जो हैं वो वो भी इंडिया में करवा रहे हैं।
हम्म।
मुझे तस्वीर दिखाई पड़ी वीरेंद्र सहवाग की।
हम्म, हाँ।
अब मेरे जहन में सवाल ये आता है कि वीरू जिनके पास खूब सारा पैसा है, नाम है, बड़े सेलिब्रिटी हैं, लेजेंड हमारे क्रिकेट के हैं, आ, उनके पूरे बाल गायब होते हुए हमने देखे, पहले घुंघराले भी थे, फिर गायब हुए, उसके बाद फिर लौटे और अब उनके चेहरे पे वो कॉन्फिडेंस भी दिखता है।
जी। हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म, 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 बिल्कुल।
सो वो एक्सपीरियंस कैसा था वीरेंद्र सहवाग का आना, और क्या उन्होंने भी ऐसे बचकाने सवाल किए थे जैसे हम पूछते हैं कि ये तो नहीं हो जाएगा, क्या होगा, कैसा कैसा एक्सपीरियंस रहा, और उन्होंने आ, कितना पैच करवाया, बालों में करवाया, क्योंकि अभी भी हम देखते हैं उनका ये सेक्शन खाली है।
हम्म, हम्म, हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। देखिए से उनका है कि वो भी काफ़ी डरे हुए थे और जैसे उन्होंने मुझे बताया कि वो ट्रैवल कर रहे हैं, पूरे वर्ल्ड ट्रैवल कर रहे हैं मैचेस के लिए, क्रिकेटिंग टाइम के बाद भी।
ये किस ईयर की बात है?
इनका जो मैंने जो किया है वो तो भी 3 साल पुराना है, बट शुरू से उनको ये प्रॉब्लम रही है, तो काफ़ी ट्रैवल करते रहे वो।
ओके,
तो उनको कभी भी, जैसा कि वो बोलते हैं, कहीं कॉन्फिडेंस नहीं आया और अपने प्लेइंग डेज में वो थोड़े से अवॉइड भी करना चाहते थे हेयर ट्रांसप्लांट और थिंग्स लाइक that. But जब उनका करियर, अपना क्रिकेटिंग करियर जब खत्म हुआ, बाकी कमेंट्री में आए, तो उन्हें लगा कि इसका कुछ करना चाहिए। बट एज पर हिम वो हमेशा कतराते थे इन चीज़ों से क्योंकि उन्हें लगता था ऐसा कुछ हो नहीं सकता एंड ये सक्सेसफुल नहीं है।
तो आपको कैसे अप्रोच किया उन्होंने?
उनके किसी फ्रेंड ने करवाया था मेरे से, जो जो को उन्होंने देखा, सहवाग के किसी फ्रेंड ने, तो उन्होंने देखा एंड जब उनको देखा तो उनको ठीक लगा वो, तो उनका कॉल आया कि ये क्या हो सकता है।
ओके, सहवाग के।
तो क्लिनिक ने को मुझे उन्होंने अपने घर बुलाया कि आप एक बार आके चेक कर लो मेरा। मैंने बोला आप आ जाओ यहाँ पे, बोले नहीं मेरे घर पे आके चेक कर लो। तो मैंने जाके देखा, मैंने बोला ठीक है, हो सकता है, प्रॉब्लम है, बड़ा एरिया है, लेकिन हाफ तो हो जाएगा। तो बोलते ठीक है लेकिन आप सोच के करो। तो ये बात बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो उन्होंने कि आप सोच के करो, देख लो हो सकता है या नहीं हो सकता, क्योंकि मैं तो बताऊंगा दुनिया को, और अगर हो जाएगा तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं होगा तो आपके लिए बहुत बुरी बात है। तो मैंने बोला नहीं हो जाएगा, बोले पक्का। तो उन्होंने उसके बाद भी 6-8 महीने काफ़ी सोचा।
अच्छा, उन्होंने ही आपसे कहा कि हो कि दुनिया को बताऊंगा कि आपके यहाँ करवाने आया था, नहीं कर पाए आप, हाँ, इसीलिए आपने तो आप तस्वीर लगाई कि देखो मैंने कर दिया, सक्सेसफुल है।
हाँ, नहीं कर पाए ये। हाँ, देखो हो गया है, हो गया। तो बोले बट नहीं, नहीं, बोले कि नहीं मुझे बहुत जगह से बताया गया है कि ये हो नहीं सकता, ये बहुत डिफिकल्ट है, आपका बाल कॉन्ड्यूसिव नहीं है। तो उन्होंने नहीं, हम लोग इस तरह के केसेस करते रहते हैं, it's not that difficult for us.
अच्छा, उनके बालों में यहाँ भी शूज हैं, कम बाल हैं या क्या?
कर्ली हेयर है, बहुत डिफ़िकल्ट होता है, जो एरिया जो करना है उसके हिसाब से बाल भी थोड़े से कम थे वीरू भाई के, तो इसकी वजह से चैलेंजेस तो थे, बट हम लोग अब इतने साल से एक्सपीरियंस है, अच्छा काम है, तो हमने बोला, मैंने बोला उनको कि नहीं कोई टेंशन नहीं है, आप करवाओ।
Okay.
तो बोले चलो मैं सोचता हूँ। एक दिन अचानक सुबह आई थिंक जनवरी का सर्दियों का टाइम था, अचानक सुबह फ़ोन आया कि मैं गौरांग तुम्हारे क्लिनिक में आ रहा हूँ। तो मैं बिजी था, मैंने बोला अरे कैसे?
जी।
बोले नहीं नहीं बस आ रहा हूँ, अभी अभी कर दो अभी वरना फिर नहीं होगा। मैंने बोला नहीं कोई नहीं आप आओ। तो उनका ट्रांसप्लांट हुआ और धीरे धीरे शुरू में ट्रांसप्लांट के रिजल्ट आने में टाइम लगता है, चार पाँच महीने लगते हैं।
ओके।
शुरू में डरे हुए थे, बट फोर्थ में खुद इनका फोटो अपनी उन्होंने भेजी कि अब सही है।
सो उन्होंने कहा कितना कितना Hair transplant करवाया?
उन्होंने हमें ये वाला यहाँ तक का एरिया किया है, पीछे थोड़ा सा अभी भी पैच है, तो उसको वो मैनेज करते हैं।
ओके। ओके। ओके तो आपने दोबारा कहा नहीं कि अब वो भी हाई टाइम आ गया वो भी करवा लीजिए?
मैं तो कहता रहता हूँ उनको, मैं तो कहता रहता हूँ।
यहाँ पर एक बैट मुझे नज़र आ रहा है। ये शायद वीरेंद्र सहवाग का दिया हुआ बैट है।
हाँ। जी, ये वीरू का दिया हुआ बैट है।
इसमें उन्होंने अच्छा ये साइन है मैं दिखाना चाहूँगा।
हाँ।
ये सहवाग ने यहाँ पर अपना ऑटोग्राफ साइन किया हुआ बैट जो है ये दिया है बेस्ट विशेस और ये उनका बैट है।
हम्म।
सो आई थिंक एक ग्रेट मेमोरी रही होगी।
ये मतलब मैंने अपने एक फेसबुक पोस्ट में भी डाला था कि जब उनका प्रोसीजर यहाँ हो रहा था तो तीन इमोशंस रन कर रहे थे।
जी।
एक तो डॉक्टर का, हम लोग हर पेशेंट तुम्हारे लिए स्पेशल होता है, बट वो वेरी वेरी स्पेशल पेशेंट थे। तो एक डॉक्टर का, दूसरा एक सुपर फैन का, हम लोग तो बड़े हुए हैं उनकी बैटिंग को देखते हुए, ऑस्ट्रेलिया में जो पहली बॉल पे चौका, ऑस्ट्रेलिया के पीछे में सारे आउट हो रहे हैं, सचिन आउट हो रहे हैं, और ये ये तो वो तो वो सब स्टोरी सुना रहे थे वो अपने।
पहली बॉल पर चौका। हाँ। गा, गाने गाते गाते छक्के मारना। अनिल कुंबले का फ़र्स्ट हंड्रेड ना होने देना सब वीवीएस लक्ष्मण को आउट करवा देना बाकी प्लेयर्स को कोसना सचिन का उनके मुँह में केले ठूस देना <laughs> कि चुप बैठ।
अच्छा, तो जैसे तेंदुलकर के मतलब हम लोग जितने बड़े सहवाग के फ़ैन हैं उतने बड़े सचिन के भी फ़ैन हैं, तो उनकी भी कहानियाँ काफ़ी सुना रहे थे। तो अच्छा हाँ, तो तो ये एक तो सुपर फ़ैन का इमोशन चल रहा था और इंडियन मतलब वो एक इंडियन हमारे लिए एक वो हेरिटेज है, मतलब Indian he is a legend धरोहर।
I mean of course he is a legend no doubt he is a legend और
तो वो था कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए, सब कुछ अच्छा चले, तो वो सब तीन इमोशंस रन कर रहे थे, बाकी सब अच्छा रहा।
जी। तो कोई कहानी नहीं सुनी आपने? मतलब तो बहुत काफ़ी इंटरेस्टिंग लम्हा रहा होगा कि जब मैं क्रिकेटर से मिला तो मैं बहुत सारी कहानियाँ सुनता था।
हाँ हाँ। हाँ।
सहवाग ने कुछ सुना है अपने बारे में?
मैंने उनसे पूछा था कि आपने ब्रेट ली, मतलब मैं खुद एक पेस बॉलर हूँ, तो मैंने बोला आपने सारे पेस बॉलर को, मैं तो क्रिकेट का बहुत बड़ा शौकीन हूँ, न सिर्फ देखने का बल्कि खेलने का भी, तो अभी भी चल रहा है वो।
आप खुद क्रिकेट के बहुत शौकीन हैं। जी।
मैंने बोला सबसे डेंजरस पेस बॉलर कौन है? मुझे लगा था ब्रेट ली, बोले शोएब अख्तर।
शोएब अख्तर हाँ।
बोले शोएब अख्तर से ज़्यादा डेंजरस कोई नहीं है। उन्होंने शोएब अख्तर की और दो तीन कहानियाँ सुनाई कि किस तरह से बाउंसर और क्या उनके बीच में बातचीत चलती थी, और एक किस्सा जो उन्होंने बाप बाप होता है,
मैंने सुना इन लोग के सबके फेवरेट क्रिकेटर बेन स्टोक्स ही हैं।
<laughs> नाम उनका बहुत लेते हैं ये लोग।
हाँ बेन स्टोक्स दिल्ली वालों को वैसे ही प्यार है।
दिल्ली वालों को बेन स्टोक्स से अलग अलग एक पुराना प्यार है।
विराट कोहली के हाँ।
तो हाँ, शोएब अख्तर की कहानी सुनाई, जो बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है। मैंने बोला ये बड़ा वैसा स्टेटमेंट था आपको क्या? बोला नहीं नहीं कोई टेंशन नहीं है, अब हमारे साथ भी ऐसे ही होता है। एक बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने किस्सा सुनाया था कि जब पहला पहला मैच शायद पाकिस्तान के साथ था या पहला या दूसरा मैच पाकिस्तान के साथ था, तो सारे प्लेयर्स ने कैसे अफरीदी और इंजमाम कैसे उनको स्लेज करते हुए आए थे और वो बहुत जल्दी आउट भी हो गए थे। तो उन्होंने बोला कि पहले हम बड़े तुर्रम खां बनते थे अपने रणजी में, जब इंटरनेशनल गए तब पता चला कि ये लेवल ही अलग होता है। एंड then फिर उसके बाद तो हाँ।
नहीं बट सहवाग मास्टर क्लास मैंने कहीं पढ़ रहा था मैं उनको सुन रहा था कि शोएब अख्तर की बॉल 150 55 60 आती थी तो उन्होंने क्या किया जो 22 यार्ड था उसको 17 18 कर दिया।
हाँ, और और वही है, प्रैक्टिस में छोटा कर दिया।
कहा कि अब स्पीड तेज हो गई। सो, उन्होंने शॉर्टकट निकाले।
बिल्कुल।
तो यहाँ तो लेकिन शॉर्टकट नहीं निकाला होगा मेरे ख्याल से।
यहाँ पे कोई शॉर्टकट नहीं, प्रॉपर।
तो कितने घंटे लगे सहवाग के Hair transplant में?
5 घंटे।
और कोई कंप्लेन उसके बाद कोई शिकायत?
नहीं तो यही तो बात है। तो मुझे लगा भाई वीआईपी एटीट्यूड होगा, थोड़ा-सा ये सारी होगा, लेजेंड है। तो बोले कुछ, मैंने बोला दर्द तो नहीं, कुछ नहीं। बोले अरे कुछ नहीं है, हम क्रिकेटर हैं, हम खिलाड़ी हैं, हमें कुछ नहीं होता, आप करो जो करना है। तो एक बार जो मैंने लिटा दिया, ना इधर ना उधर, मैंने बोला ये मॉडल पेशेंट है। तो बड़ा अच्छे से रहा, आराम से रहा, फिर आराम से हमने बिरयानी वगैरह खाई और बस।
ओके सुपर सुपर तो अगर वीरेंद्र सहवाग Hair transplant कॉन्फिडेंट होकर करवा सकते हैं सेलिब्रिटी होकर विदेशियों की जगह इंडिया को प्रेफर कर सकते हैं तो आई थिंक हर इंसान भरोसा कर सकता है।
हम्म। हाँ। हाँ बिल्कुल 100% उनके लिए कोई कोई कमी नहीं है, ना पैसे की कमी है, ना रसूख की कमी है, और ट्रैवल तो करते ही रहते हैं, दुबई और हर जगह ट्रैवल करते हैं। तो
अच्छा Traveling में इश्यूज होते हैं जो लोग जैसे ट्रैवल करते हैं कोई स्पोर्ट्स पर्सन है या मॉडल है या इन्फ्लुएंसर जैसे ट्रैवल करना शोज करने सो वहां पे Hair transplant के इश्यूज होते हैं?
हम्म, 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 हम्म। हाँ, 3-4 दिन हमें अवॉइड करना होता है ये सारी चीज़ें। 3-4 दिन आप आराम से कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में रहिए, ज़्यादा पसीना, गर्मी, धूल मिट्टी से अवॉइड करना है। उसके बाद फिर शुरू किया फर्स्ट 3-4 दिनों के लिए, उसके बाद we are good.
शुरू में। अच्छा एक सवाल मैंने और क्योंकि बहुत कॉमन कॉमन सवाल पूछ रहे हैं हम कई लोगों में मिथ है कि जो बाल निकलते हैं उनकी केयर अलग से होती है या वो अलग से केयर होती है या एक बार आपके बाल निकल आए बड़े हो गए तो वो भी आपके नॉर्मल हेयर की तरह हो गए?
हाँ। हाँ। उल्टा है, इसमें बिल्कुल केयर नहीं करनी है, क्योंकि सबसे आपकी बॉडी के सबसे स्ट्रॉन्ग हेयर हैं।
ओके।
तो शुरू के 10 दिन आपको केयर करनी है, एक बार ये उग गए तो ना कोई स्पेशल शैम्पू, ना कोई स्पेशल तेल, ना कुछ, कुछ भी स्पेशल नहीं है।
ये बहुत बड़ी बात आपकी लोगों के मन में मिथ यही है कि उनका ट्रीटमेंट अलग होता है गर्मी में निकलोगे तो अवॉइड करना है चौबीस घंटे एसी में रहना है बहुत सारे मिथ हैं।
हाँ, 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 ये सब पहले 3 दिनों के लिए, उसके बाद लॉन्ग टर्म में ज़ीरो, कुछ भी नहीं करना।
ओके ये बड़ी बात है। I mean that's very safe then.
Very safe. Sehwag का जब हमने ट्रांसप्लांट किया था उसके 15 दिन के बाद वो रोड सेफ्टी सीरीज खेल रहे थे प्रॉपर, तो कोई प्रॉब्लम नहीं।
Okay कोई प्रॉब्लम। अच्छा ये बाल जैसे मान लीजिए आपने बाल Hair transplant कर दिया तो ये भी झड़ते हैं?
हाँ, बाल तो दो, यहाँ पे ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जब कोई पूछता है कि क्या ये बाल झड़ते हैं, तो बाल झड़ना मतलब बाल टूटना, बाल ये टूट सकते हैं और फिर ग्रो, तो बट क्लियर ये फिर से ग्रो हो जाएंगे। तो कॉमन लैंग्वेज में बाल झड़ना मतलब क्या वो एरिया फिर से बॉल्ड हो सकता है?
हाँ।
अगर अच्छे से किया गया तो वो बॉल्ड दोबारा कभी नहीं हो सकता। यहाँ ट्रांसप्लांट किया ये एरिया बॉल्ड हो सकता है, बट ये एरिया बॉल्ड नहीं हो सकता।
Okay मतलब अगर मैं अपने यहाँ पर जो गायब पन वहां या यहाँ बाल लगवाता हूं कहीं पर भी मैं तो वो बाल जिंदगी टूटेगा लेकिन फिर उगाएगा, वो जिंदगी भर रहेगा, ये बाकी वाले भले गायब हो सकते हैं।
हम्म, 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 हम्म। फिर से उगाएगा, ये जिंदगी भर भले गायब हो जाए।
और ये प्रूवन है।
ये ये इंटरेस्टिंग है काफ़ी।
हाँ, और ऐसे पेशेंट आते हैं कि भाई ट्रांसप्लांट कराया दस साल के बाद फिर एक नया एरिया बॉल्ड हुआ, तो एक सेकंड ट्रांसप्लांट भी करवा लिया, वैसे ही रहता है।
बट वो एरिया वैसे ही रहेगा।
तो मैं आपको कुछ फ़ोटोज़ भी दिखाऊंगा जो आप दिखा सकते हो, वो बिल्कुल clear cut।
I mean that's very good then क्योंकि आधे लोगों में मिथ इसी बात का है कि आप हेयर ट्रांसप्लांट करवाते हैं या साल भर में चला जाएगा या उसे केयर अलग तरीके तो ये सारी अफवाहें हैं।
ये सारी अफवाहें हैं, ये बिल्कुल टोटली मतलब ऐसा कुछ होता नहीं है, लेकिन अच्छे से किया जाना चाहिए।
हाँ वो मतलब झोला झोला छाप डॉक्टर से नहीं।
इसीलिए एक्चुअली इसीलिए इतना पॉपुलर भी हो गया। झोला छाप को अवॉइड करना चाहिए <laughs> और क्वालिटी एंड सेफ्टी, बट इसीलिए ये पॉपुलर भी हो गया है ट्रांसप्लांट डिस्पाइट बीइंग अ
सस्ता रोए बार बार महँगा रोए एक बार।
एग्जैक्टली, बस यही बात है।
अच्छा ठीक है आपके यहाँ और बहुत सारे सेलिब्रिटीज हमने गुलशन ग्रोवर साहब शायद आए थे।
हाँ जी जी जी
तो गुलशन ग्रोवर साहब तो एक्टर है।
जी।
वहाँ पर क्या एक्सपीरियंस रहा कैसा रहा आपका हेयर ट्रांसप्लांट का? और मैं ये ये सवाल मेरे मन में भी है कि बिफोर हेयर ट्रांसप्लांट और आफ्टर हेयर ट्रांसप्लांट चाहे वो गुलशन ग्रोवर हो या वीरेंद्र सहवाग हो उनमें कितने चेंजेस आए? एज अ ह्यूमन बीइंग की उनका कॉन्फिडेंस लेवल कहाँ पहुँचा पहले कहाँ था या क्या रिएक्शन थे अपने आप को निहार कर?
देखिए अब तो मैं भी वैसे मिस्टर ग्रोवर से मैंने ये पूछा कि आप क्यों कराना चाहते हो अब तो अ, ठीक है, you are at a cert हाँ आप यू हाँ वो वो ये सुन के बड़ा मैंने मेरे सर से पूछा था आपकी क्या एज है, बोला ये मत पूछ, एज क्या है ये नहीं पूछना।
उनकी तो एज एज भी 50 प्लस होंगे वो।
<laughs> मैंने बोला नहीं सर क्यों ज़रूरत है, बोला यार अपने अपने शौक के लिए है एंड अभी जाता हूँ तो थोड़ा सा बहुत टाइम लगता है, बालों को सेट करना पड़ता है, प्रोडक्ट्स यूज़ करने पड़ते हैं एंड नहीं अच्छा लगता है। तो जब मैं करवा सकता हूँ when I am fit तो वाई नॉट.
हम्म।
मैंने बोला yes absolutely that is true. तो जब उन्होंने कराया और अभी तो मैं सर के साथ मिस्टर ग्रोवर के साथ काफ़ी कनेक्टेड भी हूँ, तो टाइम टू टाइम वो मुझे मैसेज करते रहते हैं।
सो, इसमें एक क्वेश्चन भी है कि क्या कोई सर्टेन एज है जहाँ तक कि आप हेयर ट्रांसप्लांट करा सकते हैं?
कोई सर्टेन एज नहीं है। जो ओल्डेस्ट जो मैंने किया है वो है सेवेंटी वन ईयर ओल्ड, एक ऑस्ट्रेलियन आए थे मेरे पास, तो मैंने उनसे पूछा था आप क्यों कर,
तो मतलब मैं अपनी शादी के पहले अपने पापा के बाल पूरे देख सकता हूँ।
इंटरेस्टिंग है ये क्योंकि कई कई लोग जैसे पहले ज़्यादातर लोग कराते हैं अपनी शादी के लिए ट्रांसप्लांट, बट अब कई पेरेंट्स आते हैं कि मेरे बेटे की शादी है उसके पहले मुझे बाल चाहिए, तो it's fifty five कोई रिस्क नहीं है, आप फिट होने चाहिए।
<laughs> हाँ। हाँ I mean he is 55 तो उनके लिए कोई रिस्क नहीं है?
तो हमारे डायबिटीज़ अगर है वो कंट्रोल में होनी चाहिए, हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में होना चाहिए, थायराइड विद इन लिमिट होना चाहिए, कोई बहुत एक्टिव डिजीज़ आपको उस समय इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए, you are fit.
एंड फिटनेस का पैमाना क्या है? Okay okay. Okay.
तो हम लोग पूरे वो ब्लड टेस्ट वगैरह करवाते हैं and if the patient is fit तो सिक्सटी हो सेवेंटी हो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ओके
तो वही सेवेंटी वन ऑस्ट्रेलियन का मैंने पूछा था, बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा है, तो मुझे लगा ओल्ड है ये, मैंने पूछा क्या एज है, बोले फिफ्टी फाइव। मैंने बोला नहीं फिफ्टी फाइव तो नहीं लग रही है, क्या एज है, तो बोला चलो ठीक है पासपोर्ट दिखाया, I am seventy one. तो मैं पूछा आप क्यों कराना चाहती हो, ऑस्ट्रेलियन, बोला उससे आपको क्या है, मेरा शौक है, मेरा शौक है, मैं पैसे बस मुझे कराना है।
<laughs> मेरा शौक है पैसे दे रही हूँ मैं।
मैंने बोला फेयर इनफ, फेयर इनफ। तो बोला मेरा शौक है तो यार दैट्स फाइन, या आप अपने लिए कर रहे हो ये।
ओके तो आप उनसे ही बराबर चार्ज करते हो या रिस्क वाले थोड़ा बढ़ा देते हो?
नहीं नहीं <laughs> हमारा वो नहीं है, रश आवर वाला सिस्टम नहीं है, जो है वो है।
Okay ओके सुपर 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 तो एक हेयर ट्रांसप्लांट कितना टाइम लगता होगा?
एवरेज हमारे टेक्निक में हम लोग कुछ चीज़ें फ़र्क करते हैं, निकालना मतलब एक्सट्रैक्शन और इम्प्लांटेशन वो दो प्रोसेस होते हैं, वो साथ साथ चलता है।
Okay.
तो हाफ टाइम में हमारा ट्रांसप्लांट होता है, टिपिकली साढ़े चार से पाँच घंटे का एक प्रोसीजर होता है।
ओके, अब मैं कई सारे सवाल, क्योंकि आज हम लोग लिखवा कर लाए थे लोगों से, हमने एक्चुअली सवाल हमने सोशल मीडिया पर डाला था कि आपके जहन में हेयर को लेकर कोई सवाल हो, तो कई सारे सवाल हैं।
जी।
जैसे एक सवाल था कि हेयर ट्रांसप्लांट क्या एक ही टेक्निक है या कई और टेक्निक है, और ऑल्सो सवाल ये था कि साइड इफेक्ट होते हैं इस प्रोसीजर के, कुछ ना कुछ तो होते होंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। तो हेयर ट्रांसप्लांट में बाय एंड लार्ज दो टेक्निक्स हैं। एक होता है एफ यू टी, जिसको स्ट्रिप सर्जरी कहते हैं, थोड़ा सा इन्वेजिव प्रोसीजर है, और आजकल फेमस हो गया एफ यू ई, जो जिसमें ज़्यादा कट्स और चीरे नहीं लगते, आसान हो जाता है। साइड इफेक्ट मतलब लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट नहीं है, जैसे जो लोगों को जनरली लगता है कि ब्रेन में प्रॉब्लम हो जाएगी या स्किन कैंसर हो जाएगा या हमारी आंखों नर्व्स में कोई प्रॉब्लम हो जाएगी या बहुत महीनों तक पेन होने वाला है या चार दिन के लिए ही लेकिन बहुत ज़्यादा पेन होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन पहले वीक में आपको माइल्ड पेन हो सकता है, माइल्ड स्वेलिंग आ सकती है, जिसके लिए पेन किलर आप लेते हो, simple pain killer.
Hair transplant क्या रिस्की है?
Hair transplant is a safe procedure, zero risk.
क्या हेयर ट्रांसप्लांट परमानेंट सोल्यूशन है?
Hair transplant जिस एरिया में ट्रांसप्लांट किया गया है उस एरिया के लिए परमानेंट सोल्यूशन है।
ठीक है, और आप पेशेंट को ये भरोसा कैसे दिलाएंगे?
ये तो सारा जो इन्फॉर्मेशन है ये पब्लिक डोमेन में है ऑलरेडी, इस पे काफ़ी स्टडीज़ हो चुकी हैं। हेयर ट्रांसप्लांट कुछ नया पाँच साल पुराना ट्रीटमेंट नहीं है, नाइनटीन एटी थ्री से हेयर ट्रांसप्लांट्स हो रहे हैं, लास्ट दस ईयर में ज़्यादा पॉपुलर हो गए। और सबसे बड़ी चीज़ है साइंस। जब ये एरिया बॉल्ड नहीं होता तो जहाँ पे ये बाल गए हैं वो एरिया भी दोबारा बॉल्ड नहीं होता।
हेयर ट्रांसप्लांट के लिए ये बाल इस्तेमाल करते हैं आप?
हाँ, ये पीछे वाले बाल, बॉडी के बाल, क्योंकि इसमें लॉस नहीं होता।
क्योंकि ये टकला नहीं होता। अच्छा, बहुत कॉमन सवाल है, हेयर ट्रांसप्लांट के लिए कौन-कौन से बाल का इस्तेमाल करते हैं आप?
हम्म, हम्म,
बॉडी में कहाँ-कहाँ से इस्तेमाल करते हैं? ये सवाल बहुत लोगों के मन में होता है।
हम्म, हम्म। तो जो भी रूट्स परमानेंट जिसको हम बोलते हैं, सबसे कॉमन है सर के पीछे वाला एरिया, बियर्ड का एरिया, फेशियल बियर्ड का एरिया और बॉडी हेयर, जिनमें बॉडी हेयर थिक है, ये सारे बाल हेयर ट्रांसप्लांट में यूज किए जाते हैं।
नहीं, क्योंकि इंडिया में हमने देखा है ना, कई लोगों का सर छोड़ के बाकी सब जगह बाल होते हैं।
ये भी इंटरेस्टिंग है क्योंकि दोनों का रीजन सेम है, मेल हार्मोन सेंसिटिविटी, यहाँ के बाल जाएंगे और यहाँ के बाल बढ़ते जाएंगे।
यहाँ दाढ़ी घनी है, पीठ पे, हाथों में, कान पे, नाक पे, सब भरे पड़े, सो वो सारे ही बाल इस्तेमाल हो सकते हैं।
हाँ, हाथ पे हर जगह बाल है। हाँ, मतलब जिनमें लेंथ आए, जिसमें जिन बालों में लंबाई आए, वो बाल इस्तेमाल कर सकते हैं।
ओके, सुपर, ठीक है। आप अब एक सवाल है पीआरपी को लेकर।
हम्म,
हेयर ट्रांसप्लांट तो लास्ट सोल्यूशन हो गया कि आपका सर का एक हिस्सा टकला हो गया, अब वहां पर बिल्कुल वो सफा मैदान है, अब वहां पर हम हेयर ट्रांसप्लांट करवा लेते हैं अपने बॉडी के बालों से।
हम्म, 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 जी, जी,
उसके पहले एक टर्म बहुत एक्टिव सुनाई पड़ता है, पीआरपी।
जी, जी, जी।
लोग कहते हैं कि बहुत इफेक्टिव है पीआरपी। पीआरपी क्या होता है, क्यों इतना इफेक्टिव है, और क्यों आप लोग कहते हैं कि तेल लगाने की जगह या अंडा या बाकी जितने भी आप दादी नानी के नुस्खे हैं उनसे ज्यादा पीआरपी करवाइए, जो सेफ भी है और ज्यादा इंपैक्टफुल भी है।
हम्म, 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 हम्म। तो पीआरपी है प्लेटलेट रिच प्लाज्मा, जिसमें आपके पेशेंट के खुद के ब्लड के ग्रोथ फैक्टर हम लोग निकालते हैं, एक प्रोसेस होता है हमारा, उससे हम उसके ग्रोथ फैक्टर निकालते हैं और उस, हाँ, खून निकाला, उसको एक मशीन में चलाते हैं, एक पर्टिकुलर प्रोटोकॉल है, फिर उसमें से हमें ग्रोथ फैक्टर मिलते हैं और इन ग्रोथ फैक्टर्स को सर पे जहाँ पे बाल पतले हो रहे हैं वहाँ पे इंजेक्ट कर दिया जाता है।
शीशी से खून निकाल लिया आपने,
इनका काम होता है जो आपके बालों के आसपास जो स्टेम सेल्स हैं उसको बेटर करते हैं। तो PRP is a part of non surgical medical hair loss treatment, जिसमें हम दवाइयाँ, लोशन और पीआरपी यूज़ करते हैं। और अगेन पीआरपी भी काफ़ी पुराना, 10 साल से काफ़ी यूज़ हो रहा है।
तो पीआरपी का फ़ायदा क्या है?
पीआरपी से बालों में थिकनेस आती है थोड़ी सी, हेयर फॉल कम होता है और हेयर थिनिंग जो हो रही है वो हमारी रुकती है। लेकिन पीआरपी, यही एक बताना चाहूँगा, पीआरपी मेन ट्रीटमेंट नहीं है। इसमें जो दवाई हम डिस्कस कर रहे थे वो मेन ट्रीटमेंट है। पीआरपी एक एड ऑन है जो कि एक बहुत अच्छा एड ऑन है।
लेकिन पीआरपी से बाल उगते नहीं है, पीआरपी से बाल आपके जो है ऑलरेडी वो मज़बूत होते हैं, टूटना कम होता है, झड़ना कम होता है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, एग्जैक्टली। तो बाल उगनी, बाल इनफैक्ट बाल उगने का इस समय कोई तरीका नहीं है। ट्रांसप्लांट में भी हम कहीं और के बाल कहीं और लगा रहे हैं, लेकिन कोई ऐसा एरिया है, मतलब नई रूट्स अभी बनने का कोई साइंस अवेलेबल नहीं है। तो पीआरपी से भी बॉल्डनेस का ट्रीटमेंट नहीं है।
नहीं।
पीआरपी बॉल्ड ना हो जाए उसका ट्रीटमेंट।
अच्छा, हम कई सारे टीवी में ऐड देखते हैं जिसमें दिखाते हैं कि फलानी एक्ट्रेस, मैं नाम नहीं लूँगा, बड़ी-बड़ी एक्ट्रेस हैं, आ, वो तेल के दिखाती हैं कि तेल सर में लगाया, जड़ों में जा रहा है, अंदर से घने काले बाल निकल रहे हैं, जबकि उनके पतिदेव पूरे टकले हैं।
हाँ, हाँ। हाँ।
ऐसे बहुत सारे एक्ट्रेस हमने देखे हैं, बहुत सारे लोग देखे हैं जिनके खुद की फैमिलीज में लोग बॉल्ड हैं और वो करते हैं।
हाँ, हाँ।
सो क्या तेल से या कोई दादी नानी के नुस्खे से कुछ अंदर जाता है या सिर्फ वो टीवी तक का खेल है जो चमक में दिखाई पड़ता है?
नहीं, वो जो, वो जो ग्राफिक है वो टीवी का खेल है कि वो बालों में जाके ऐसे पोषण बन रहा है। तो नॉर्मल जो हम तेल इस्तेमाल करते हैं इससे कुछ नहीं होता। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे आयुर्वेदिक ऑयल हैं जिसमें अनियन है, जिसमें मेथी है, जो बेसिकली हम उनको बोलते हैं इरिटेंट, जिसे लगा के हल्की सी इचिंग पैदा हो तो उससे ब्लड फ्लो बढ़ता है, जिससे थोड़ा सा बालों में इंप्रूवमेंट मिल सकता है। तो आयुर्वेदिक तेल टोटली यूजलेस नहीं होते हैं, लेकिन जो एड हम देखते हैं कि नारियल तेल पोषण दे रहा है वो टोटली it's not true.
और ये जो आजकल एक नया ट्रेंड चला है दस साल से, एलोवेरा, हर चीज में एलोवेरा, कि एलोवेरा लगाइए आपके बाल घने हो जाएँगे, एलोवेरा हर चीज में।
हम्म। हाँ।
बाबा कह बाबा कहते हैं कि ऐसा करने से बाल होता है, या बाबा कहते हैं एलोवेरा लगाओ तो होता है, लोग फॉलो भी करते हैं दिल से।
हर चीज़ में, हर चीज़। बिल्कुल, बिल्कुल।
But as a medical science doctor आप, क्योंकि वो आपको कंडेम करते हैं कि आप लोग फर्जीवाड़ा करते हैं, बट uh, हम आपसे सवाल चाहते हैं कि उसमें कितना है, क्योंकि हम दर्शकों को दोनों ऑप्शन देना चाहते हैं, आप किस पर भरोसा करते हैं वो उनका फैसला है, लेकिन जो ये बातें आती हैं कि एलोवेरा लगाने से, या खासतौर पर ये वाला, बीच में एक समय आया था कि हर आदमी ऑफिस में बैठा ऐसे नाखून कर रहा है, तो इनसे कोई असर होता है बालों पे?
हम्म। हम्म। करेक्ट। हाँ। जी, जी। जी, हाँ। हाँ। ऐसे कर रहा था। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं तो ये मैं जब बोलूँगा तो I am sure हमें अ, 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 बहुत लोगों को अच्छा नहीं, I will be ruffling a few feathers, अच्छा नहीं लगेगा लोगों को। लेकिन देखिए यहाँ पे कोई नर्व है ही नहीं।
सच सच जरूरी जानना,
सच जरूरी है कि यहाँ पे नाखून में कोई नर्व्स नहीं है, कोई कनेक्शन ही नहीं है, तो उससे कुछ भी नहीं होना, ना कहीं ब्लड फ्लो बढ़ना है, ना नाखून में कोई नस है ही नहीं जिसकी जड़ें कहीं और जा रही हों, तो ये तो बिल्कुल यूजलेस है। और एलोवेरा का अपना काम है, दिल को खुश करना है, अच्छा है, हाँ टाइम पास करिए, अच्छा है, ऐसे मजा आएगा।
दिल को दिल को खुश करने का गालिब गालिब का ख्याल अच्छा है।
लेकिन उससे बालों पे एक्चुअली या किसी भी चीज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। आ,
बट आपने देखा ये बहुत लोग करते ही जेन्युइनली पूरे पूरे दिन करते रहते हैं कि बाल निकल आएँगे इससे।
हाँ, आप आप हाँ, हाँ, बैठे हैं, मेट्रो में जा रहे हैं, लोग कर रहे हैं इसको, पॉपुलर है ये, पॉपुलर है, तो करने में कोई नुकसान नहीं है, आप करिए।
इसका क्या एक परसेंट भी लॉजिक नहीं है?
कोई लॉजिक ही नहीं है ना, नेल है, नेल पे कोई नस ही नहीं है। कई लोग बोलते हैं ना, ये रिंग की नसें यहाँ जाके ऐसे जाती है, ये नेल है, डेड टिश्यू है, केराटिन है, इसमें लाइव टिश्यू नहीं है, तभी तो आप नेल काट लेते हो, आपको कुछ फील नहीं होता।
तो फिर क्या क्या वजह रही जो ऐसी अफवाहें फैला दी गई? आई मीन दैट्स ह्यूज.
अब ये
लोगों को मैंने सालों साल ये करते देखा है।
करते ही हैं लोग, करते हैं, लेकिन इसका एक्चुअली कुछ भी नहीं है, ना देखा जाता है और ना साइंटिफिक इसका कोई रीज़न है। एलोवेरा एंटी इन्फ्लेमेटरी है, तो आपके बालों में इचिंग है, सर पे डैंड्रफ है, तो आप एलोवेरा लगा सकते हैं, ठीक ठाक होता है।
नहीं, एलोवेरा भी कौन सा इंपैक्टफुल? वो जो पेड़ से सीधे काट के हम लगाते हैं या जो वो पाउच में आता है वो भी उतना इंपैक्टफुल होता है?
हाँ, हाँ। हाँ, नहीं प्योर लगाया तो उससे अच्छा कुछ नहीं है, अनलेस आपको उससे एलर्जी हो रही हो, लेकिन अच्छा प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हैं तो वो भी ठीक है।
Okay.
लेकिन एलोवेरा या कुछ भी या कुछ हमारा भी कोई एल-, एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी मैजिक कुछ भी नहीं करता है। जो प्रॉब्लम यही है कि हम लोग कई सारे ट्रीटमेंट को एज अ मैजिक प्रमोट कर देते हैं, वो गलत है, मैजिक नहीं है।
आसान शब्दों में अगर एक लड़का कोई आपको देख रहा है जिसके बाल टूटने शुरू हुए हैं, अभी नया नया बाल टूटना शुरू हुआ है, वो अपने बालों कैसे बचाए?
हम्म, देखिए जैसे मैंने बताया था कि जीन्स और लाइफस्टाइल का रोल है, तो लाइफस्टाइल तो आपके हाथ में है, हम अपना फादर नहीं चुन सकते, लेकिन हम कैसे हैं वो तो हम ज़रूर चुन सकते हैं।
हाँ।
तो लाइफस्टाइल हमारे हाथ में है, तो हमारा डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है। आयरन रिच डाइट, बालों के हिसाब से बता रहा हूँ मैं, आयरन रिच डाइट हो, प्रॉपर उसके अंदर प्रोटीन हो, ओमेगा थ्री ओमेगा सी सिक्स, मतलब आप हरी पत्तेदार चीज़ें खाइए।
ये तो मेरे जैसे लोग जो पनीर पे या छोले पे या चाप पे टिकते हैं उनका।
हाँ, उनका ठीक है, प- पनीर मिला है। जैसे मैं भी वेजिटेरियन हूँ, मैं नहीं खा पाता नॉन वेज, लेकिन जो अंडा खा सकते हैं वो अंडा खाएं, जो अंडा नहीं खा सकते हैं वो हर तरह के छोले, राजमा, दाल, हफ्ते में एक दो दिन सोया, अ, पनीर, ये सारी चीज़ें लें। अ, हरी पत्तेदार सब्जियां बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि वेजिटेरियन डाइट में कई बार, अ, हम सिर्फ आलू और रोटी पे रहते हैं, तो ये इतना न्यूट्रिशियस नहीं है। तो हरी पत्तेदार सब्जियां बहुत इंपॉर्टेंट है। ओमेगा थ्री, ओमेगा सिक्स, जो फिश खा रहे हैं बहुत ही बढ़िया, जो फिश नहीं खा पा रहे हैं हर तरह के seeds, pumpkin seeds, chia seeds, अखरोट, ये सारी चीज़ें लें जिससे ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स मिले। विटामिन ए, जो भी येलो चीज़ें हैं, गाजर, पपीता, येलो बेल पेपर्स, तो ये सारी चीज़ें लें जिससे उनको विटामिन ए मिले। तो डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है।
सारे शैम्पू वाले ऐड करते हैं कि हमारा शैम्पू जो है, आजकल तो बड़े-बड़े एक्टर्स भी तड़क तड़क करते रहते हैं, वहां पे काफी सारे एड्स आते हैं, उनके गायब रहते हैं।
हम्म, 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 हाँ।
बट डैंड्रफ एक बहुत कॉमन समस्या है और विंटर्स में खासतौर पर बहुत ज्यादा इश्यूज होते हैं।
जी, जी। हम्म, हम्म।
तो डैंड्रफ क्यों होता है और डैंड्रफ को कैसे हम दूर कर सकते हैं? क्योंकि कई बार आप सारे शैम्पू लगाते हो उसके बाद भी काम नहीं करता, और डिसाइड कैसे करें कौन सा शैम्पू लें, क्योंकि हर आदमी कह रहा है यार हमारा वाला सबसे बढ़िया है, बड़ा ब्रांड फलाने का ऐड वो एक्टर कर रहा है, उसका वो एक्टर कर रहा है, डिसाइड कैसे करें?
हम्म। हाँ। देखिए शैम्पू सारे सेम होते हैं। अगर आप सबके इंग्रेडिएंट देखेंगे, सब में वही इंग्रेडिएंट है। तो ऐसा जो नॉर्मल आप ऐड देखते हैं, एंटी Hair Loss शैम्पू या वॉल्यूमाइजिंग शैम्पू या कलर बचाने के लिए ये पर्टिकुलर शैम्पू, लड़कों के लिए ये शैम्पू, लड़कियों के लिए अलग शैम्पू, ऐसा कुछ होता नहीं है। शैम्पू शैम्पू है, साबुन है, क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट वेरी करता है।
मतलब लिफाफा चेंज करके बेच रहे हैं।
लिफाफा मतलब ये तो एडवर्टाइजिंग है। अब टूथपेस्ट हम कोई सा भी यूज़ करें, जो हमें अच्छा लगता है हम वो यूज़ करेंगे, लेकिन बाय एंड लार्ज सब कुछ सिमिलर होता है।
आसान शब्दों में कान यही है, चाहे इधर से घुमा के पकड़े इधर से पकड़े, बात बराबर।
हाँ। हाँ, जो आपको अच्छा लगता है, जो आपके प्राइस ब्रैकेट में आपको सही लगता है, जो फील गुड जो उसमें आपको मिला आप उसको यूज़ करें। Then there are medicated shampoo जिसके अंदर दवाई है, तो वो डैंड्रफ के लिए अलग है, वो स्कैल्प सोराइसिस के लिए अलग है, जो आपको एक डॉक्टर बता सकता है। तो शैम्पू से मेरे हिसाब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
तो ये जो दवाइयों की आप बात करें या डैंड्रफ वाला शैम्पू है, ये डॉक्टर से बात करके लें हम, या फिर जैसे मेडिकल स्टोर पे जाते हैं तो आजकल तो मेडिकल स्टोर वाले भी ज्ञानी है, सारे आ, सारे ज्ञानी हैं, उनको हर तरह की दवाइयाँ पता है, सो जो वो रिकमेंड करे उससे ले,
हाँ। हुँ। वो भी आधे डॉक्टर ही हैं। हाँ, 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 हाँ। नहीं, कोई जो चीज़ मैं पॉडकास्ट से बता सकता हूँ, अगर आपको डैंड्रफ है तो कीटोकोनाजोल बेस्ड शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं। अगर पहले उसको ट्राई कर लें, उससे मदद नहीं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है तो फिर डॉक्टर के पास आ जाएँ, ये आप कर सकते हो।
और या फिर आपका नंबर तो हम दिखा ही रहे हैं, नाम दिखा ही रहे हैं, आप कांटेक्ट कर सकते हैं।
बहुत ही बढ़िया है।
अच्छा, तेल को लेकर भी यही सवाल मेरे मन में कि तेल का क्या असर होता है, कौन सा तेल?
हाँ।
तेल तो आपने हालांकि कह दिया कि तेल केवल शाइनिंग के लिए,
शाइन के लिए जो भी अगेन उसमें जो आपको अच्छा लगता है। मेरा पर्सनल फेवरेट होता है कोकोनट ऑयल। मैं कभी-कभी कोकोनट ऑयल लगाता हूँ अपने बालों में, आधे घंटे के लिए मैं हटा देता हूँ उसको, ज़्यादा रहा तो फिर तो काउंटर प्रोडक्टिव है।
आधे घंटे के लेकिन सर।
लेकिन आपको जो भी तेल अच्छा लगता हो, बादाम का तेल, सरसों का तेल, जो अच्छा लगता है आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
ओके, सरसों तो हालांकि अब ओरिजिनल लोग कहते हैं मिलता नहीं, इसलिए बादाम को लेके ठीक है।
अब नहीं मिलता। हाँ।
अब कई सारे क्वेश्चंस हमारे पास हैं, जैसे कि लोग सर में रोज अंडा, मेहंदी, फिश ऑयल का तेल लगाते हैं, आ, क्या इससे फायदा होता है या ये मिथ है?
नहीं तो इससे अंडा और अम, अम, किसी भी तरह के ऑयल से अच्छी चिकनाई आ जाती है बालों में। अ, जो स्किन की भी जो ड्राइनेस है वो चली जाती है, तो यूजलेस नहीं है, लेकिन हेयर फॉल Hair Loss के लिए यूजलेस है।
ओके, एक सवाल है कि कई लोगों की लाइफस्टाइल बड़ी अच्छी होती है, मेंटेन्ड होते हैं, वर्कआउट करते हैं, टाइम से उठते हैं, टाइम से सोते हैं, अच्छी है डाइट लेते हैं, लेकिन फिर भी सर टकला है।
हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, यही तो जीन्स है, क्योंकि अपने अपना फादर सही नहीं चुना।
<laughs>
नहीं, तो genetic nine eighty percent role genes का है, जो फिर आपकी वजह से हाँ, दो, दो, दो कहीं से भी हो सकता है।
मम्मी से शिकायत करनी चाहिए फिर, या मम्मी से ही शायद हो, you never know.
तो वो अ, मतलब वो आप कुछ नहीं कर सकते अब उसमें, बट तो इसलिए अगर आप में बॉल्डिंग जीन है और बाकी सब कुछ भी सही है, फिर भी धीरे-धीरे प्रॉब्लम आएगी, लेकिन अगर लाइफस्टाइल अच्छा है तो प्रॉब्लम देर से आएगी।
ओके, मतलब उसमें आपकी जीन्स का इश्यू लाइफस्टाइल अच्छे से थोड़ा लंबा खिंच जाएगा। अच्छा, दोनों में ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, लाइफस्टाइल या जीन?
बस ये जीन्स, जीन्स एनी डे। जैसे कि सब कुछ अच्छा है लेकिन फिर भी बॉल्डनेस आ रही है, क्योंकि 80% रोल जेनेटिक्स का है।
हाँ, और कई लोगों के बुढ़ापे तक यहाँ तक बाल भरे पड़े होते हैं।
और कई लोग हैं चाहे जितनी मर्जी सिगरेट पी लो, बाल ब- बढ़िया है।
हाँ, उनके फा-, उन्होंने फादर अच्छा चुना था। <laughs> गर्मियों में ड्राई स्कैल्प का सोल्यूशन क्या है?
तो ड्राई स्कैल्प अगर है तो एक स्किन टेंडेंसी है, ड्राइनेस है, तो आप जो शैम्पू यूज़ करें वो माइल्ड शैम्पू यूज़ करें, जिसमें आज हम हम लोग उसको बोलते हैं नॉन सोपी शैम्पूज, और वही थर्टी मिनट्स के लिए ऑयलिंग कर लें, जिससे आपकी ड्राइनेस में आपको मदद मिल जाएगी।
ओके, एक तस्वीर अभी बहुत वायरल हो रही थी महेंद्र सिंह धोनी की।
हम्म।
हमने देखा कुछ महीनों पहले दिखा तो धोनी के यहाँ के बाल जो थे वो गायब नजर आ रहे थे, और फिर अभी उन्होंने रिसेंटली एक एड शूट किया जिसमें उनके बाल काफ़ी सिल्की, स्मूथ, काफ़ी बड़े और बहुत अरसे के बाद हमें वो पुराने धोनी वाले बाल दिख रहे थे, जैसे एक ज़माने में जिसकी मुशर्रफ साहब ने तारीफ की थी कि तुम अपने बाल मत कटवाना।
जी। लंबे वाले, हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
सो ये पीआरपी है, ये हेयर ट्रांसप्लांट है, या वो कुछ जुगाड़ है जिसको आपने यूज किया है जिसकी वजह से वो परमानेंट शूट के लिए केवल दिख रहा है?
हाँ। देखिए, जो मेरा गेस है ट्रांसप्लांट का तो रिजल्ट आने में साल भर लगता है, तो वो नहीं है। लेकिन ये भी बहुत रिलेवेंट है क्योंकि जैसे मेकअप के लिए अब ये सारे हमारे एक्टर्स काफ़ी कुछ अब सामने आ चुकी है कि जो कैमरे पे दिख रहा है वो कई बार रियल नहीं है, तो उसको आप अपना आइडियल मत बनाइए। तो बालों में भी वही कहानी है कि बालों के लिए भी बहुत सारा मेकअप अवेलेबल है, जो आप ज़रा सा भी यूज़ कर लोगे तो आपके बाल बहुत अच्छे दिखने लगेंगे, लेकिन शैम्पू करते ही वो निकल जाता है।
एक वो कुछ पाउडर जैसे डाल, Okay,
पाउडर आता है, उसको हेयर फाइबर्स कहते हैं, तो वो पाउडर आता है, वो आप स्प्रिंकल करिए कर लो तो आपकी सारी बॉल्डनेस छिप जाती है।
और बाल घने घने लगने लगते हैं और ढक जाता है।
बाल घने घने लगते हैं, सब कुछ ढक जाता है।
सो क्या धोनी ने वही शायद फोटोशूट पे मोस्ट प्रॉब्ली, क्योंकि आप कह रहे हैं कि ट्रांसप्लांट तीन महीने में तो नहीं दिखता।
हो, हो सकता है प्रॉब्ली। हाँ, तीन महीने नहीं आता, टाइम लगता है उसके अंदर, और बालों को लंबा होने में और टाइम लगता है।
ओके, और उनके तो बाल काफी लंबे दिख रहे थे, और पीआरपी से नए बाल आते नहीं।
बहुत ही अच्छे। नहीं।
ओके, सो जो कैमरे पे दिखता है वो नहीं। धोनी के फैंस के लिए आप ऑफेंड मत होइएगा, सिर्फ हम आपको एक फैक्ट चेक रियलिटी बता रहे थे। आ, ठंडे पानी से बाल धोएँ या गर्म पानी से, ये बहुत होता है खासतौर पर ठंड में जब आप कुरकुरा रहे हो।
हाँ। हम्म।
और मेरे मन में ये भी सवाल आता है कि यार चलो ठंडा पानी हमारे यहाँ कहते हैं कि लोग ठंडे पानी से बाल दो, गर्म से मत दो, बट जो ठंडी जगहों पर रहते होंगे वो तो गर्म पानी नहाते होंगे, उनका रोज का होगा, सो उनके बाल कैसे बचते होंगे?
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
क्या इसके पीछे का लॉजिक है?
हाँ, तो ये फैक्ट यही है कि ठंडे पानी से ही धोना चाहिए, क्योंकि गर्म पानी से जो हमारे नेचुरल ऑयल्स हैं वो निकल जाते हैं, बालों में ड्राइनेस आती है, डैंड्रफ बढ़ सकता है। लेकिन फिर हमें प्रैक्टिकलिटी भी देखना है कि अब बालों के थोड़ी सी ड्राइनेस के लिए अब जान थोड़ी दे देंगे, <laughs> तो ठीक है। तो जो सबसे कम गर्म हो, जिसको हम गुनगुना या ल्यूकवार्म वाटर बोलते हैं, उससे अपना हेड वॉश करिए।
ओके, और uh, कितने दिनों पे हमें शैम्पू करना चाहिए?
एज नीडेड, तो एटलीस्ट दो हफ्ते में दो बार तो ज़रूर करना चाहिए। जैसे इंडोर, जैसे मैं इंडोर पर्सन हूँ तो मैं हफ्ते में तीन बार फिर भी करता हूँ, क्योंकि बालों में ऑयल आ जाता है। लेकिन जो बहुत फिजिकली एक्टिव हैं, जिम कर रहे हैं, जिनका स्कैल्प बहुत ऑयली है, पसीना बहुत आ रहा है, तो हर दिन भी शैम्पू कर सकता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी मिथ है कि ज़्यादा शैम्पू करने से बाल चले, तो ज़्यादा शैम्पू करना नाम की कोई चीज़ नहीं होती। अगर आप अच्छा प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं तो आप दिन में डेली भी करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
नहीं तो फिर ये डिसाइड कैसे होगा प्रोडक्ट अच्छा कौन सा है?
तो नहीं, नहीं, वो खुद ट्राई करके जज करना होगा।
स्टार को देख के, ब्रांड देख के? सो आपको अगर मैं आ, एक जनरल बात करूं, अगर जनरल करना हो, एक अफोर्डेबल, एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए, सो उसमें हम क्या देखें, किस तरह का शैम्पू हम देखें?
मैं कुछ रिकमेंड हाँ, हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, तो देखिए आजकल हम लोग रिकमेंड करते हैं नॉन सोपी क्लेंजर्स, जिसमें सल्फेट फ्री जिसको बोलते हैं, तो सल्फेट और सोडियम केमिकल्स कम होते हैं। और एक चीज़ आप पीएच देख सकते हो, जो नॉर्मल जो साबुन होते हैं, चाहे वो शैम्पू हो, वो अल्कलाइन होता है, जबकि हमारी बॉडी, हमारा हेयर एसिडिक है। तो पीएच 5.5 आप देखिए, और एक और चीज़ देखना चाहता है, पैराबेन फ्री, प्रिजर्वेटिव फ्री, तो इसी को माइल्ड शैम्पू कहा जाता है, sulphate and paraben free and pH of 5.5।
Okay एक सवाल और है कि बाल झड़ने की स्टेज कितनी है?
हम्म।
मतलब जैसे कैसे पता लगे कौन सी स्टेज हमारी है?
हम्म।
आ, क्या इनकी भी स्टेज होती है?
हाँ, तो इसमें जनरली 1 2 3 4 5 6, 6 स्टेज माने जाते हैं। आप उसको फिंगर, दो फिंगर गया तो स्टेज 1, 4 तो स्टेज 2, और धीरे धीरे ऐसे ही बढ़ता है। तो अगर किसी की फुल बॉल्डनेस है तो हम उसको ग्रेड 6 बोलते हैं, अर्ली थोड़ा सा रिसेशन हो रहा है तो हम उसको ग्रेड 1 बोलते हैं। तो grade 1 to 6 male pattern, जो लड़कों का Ganjepan है, और देन लड़कियों में भी हेयर थिनिंग, हेयर फॉल और वॉल्यूम लॉस होता है, तो उसमें माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, तो वो देख के हम बताते हैं कि भाई आपको, आपकी स्किन कितनी दिख रही है, आपकी मांग कितनी खुल गई है, उसके हिसाब से ग्रेडिंग होती है।
बाल पकते क्यों हैं? जैसे मेरे बाल अभी इस बीच में मैंने देखा कि सडनली बहुत सारे वाइट होने लगे।
हम्म, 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 हम्म।
सो स्ट्रेस वजह होती है, आपकी साइकिल, स्लीप साइकिल मैटर करती है, आपका खान खान पान मैटर करता है, या एज फैक्टर है, या पिताजी मैटर करते हैं।
<laughs> सब कुछ मैटर। इसमें तीन मेन फैक्टर है। एक तो मेन जेनेटिक्स है, इसको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल। अगर आपकी हाँ, तो क्योंकि हाँ, तो इसके लिए तीन फैक्टर हैं।
लेकिन मेरे पिताजी के एक बाल काले सफेद नहीं हुए, मेरे इसी उम्र में सफेद होने लगे।
तो कॉन्स्टिट्यूशनल फैमिली में चल सकता है।
ओके
सेकंड डाइट रिलेटेड प्रॉब्लम्स, हमारे डाइट में कई ऐसी सारी चीज़ें होती हैं जो हमने अभी डिस्कस की, उसकी वजह से अर्ली जब हमारे प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता है तो हमारे जो ब्लैक सेल्स होते हैं वो एक्टिव नहीं होते हैं, तो वाइट होने लगते हैं बाल। और फिर अगर आप न्यूट्रिशन अच्छा लेते हो तो फिर ब्लैक होने लगते हैं बाल, तो ये होता है। तीसरा स्ट्रेस, और चाहे वो स्ट्रेस मेंटल स्ट्रेस हो, स्लीप साइकिल नहीं हो, और जैसा आपके केस में ज़्यादा पैसा जब आने लगे तब भी बाल वाइट होते हैं।
ओके ठीक है, तो लेकिन बाद में ठीक हो सकते हैं।
बाद में ठीक हो सकते हैं, मतलब चांसेस तो हैं।
ओके, ठीक है, वो उसके लिए हम आपको पकड़ेंगे। एक और क्वेश्चन मेरे पास आया था, बहुत कॉमन क्वेश्चन है कि कुछ लोगों ने कहा कि जब हम कुछ वाटर बॉटल जो बाहर से मंगाते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, कि फलानी मिनरल वाटर से हम बाल धोते हैं, सो हमारे बाल बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट आते हैं, स्मूथ सॉफ्ट मज़ेदार रहते हैं।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हाँ, हाँ।
लेकिन जब वही हम नॉर्मल पानी या टैप वाटर यूज़ करते हैं तो बहुत ही रूखे रूखे हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, टूटने जैसे लगते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये क्या लॉजिक है, ये सच है या?
हम्म। ये पार्शियली सच है, क्योंकि अगर हमारी सप्लाई में बहुत ज़्यादा खारा पानी है, हार्ड वाटर है, हाई ऑन टीडीएस, जैसे नोएडा में है, नोएडा कई कई जगह ऐसी हैं पॉकेट जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा खारा पानी है, तो उससे नमकीन पानी, तो उससे बाल रफ हो जाते हैं, और रफ होते हैं तो टूटते भी ईजिली हैं।
जैसे नोएडा में नमकीन नम ओके,
तो आपका जो मिनरल वाटर है उससे थोड़ा सा कम खारा है, लेकिन मैं पर्सनली नहीं रिकमेंड करता हूँ मिनरल वाटर, क्योंकि वो भी मिनरल वाटर है, वो भी हल्का सा नमकीन पानी है। तो अगर आपकी सप्लाई में बहुत ज़्यादा खारा पानी है तो आप वाटर सॉफ्टनर यूज़ कर सकते हैं, या आरओ का पानी, वैसे आरओ इतना मतलब पानी बहुत वेस्ट होता है, तो आप नॉर्मल सॉफ्ट वाटर यूज़ कर सकते हैं।
तो एक इसी पे काउंटर क्वेश्चन है कि क्या अगर हम अपने घर का आरओ का पानी केवल बाल धोने के लिए इस्तेमाल करें तो वो हमारे बाल टूटने में फायदेमंद रहेगा?
तो ये थोड़ा सा फ़र्क होता है। हम्म। हम्म। थोड़ा सा अगर आपके सप्लाई में खारा पानी है तो आपको थोड़ी सी मदद मिल सकती है।
ओके,
बस प्रॉब्लम मैं नहीं रिकमेंड करता हूँ ये चीज़, क्योंकि मैं बोलता हूँ फिल्टर्ड पानी यूज़ कर लो, क्योंकि वैसे ही टीडीएस कम हो जाता है। आरओ में पानी की वेस्टेज इतनी ज़्यादा है कि एक मग बनाने के लिए आपने कितना सारा पानी वेस्ट कर दिया। तो वो इकोलॉजिकली इतना अच्छा नहीं है, लेकिन जो कर सकते हैं वो करें इसको।
ओके, प्रोटीन लेने से हेयर फॉल पर कितना असर होता है?
प्रोटीन अच्छा है बालों के लिए, तो अगर आपकी डाइट में अच्छा प्रोटीन है तो हम लोग रिकमेंड करते हैं कि आप at least one gram per kilogram body weight per kilogram body weight protein लें। बट यहाँ पे बोला कि एक्सेसिव वे प्रोटीन, तो प्रोटीन का ये मतलब नहीं है कि वे के पाउडर के पाउडर हम लेते जा रहे हैं। तो एक्सेसिव वे प्रोटीन से हेयर फॉल बढ़ सकता है। तो अगर आप जिम कर रहे हैं और वे प्रोटीन लेना चाहते हैं तो आप ट्राई करिए कि 30 ग्राम से ज़्यादा वे प्रोटीन पर डे न लें। तो ऐसी स्टडीज़ हैं जिसमें देखा गया है एक्सेसिव वे प्रोटीन से हेयर फॉल बढ़ सकता है, लेकिन बाल जा सकते हैं,
मतलब डोले आ जाएँगे लेकिन कहीं <laughs> लेकिन कहीं पर और चिकनापन दिखाई पड़ने लगेगा।
फिर दोनों का ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा नहीं फिर।
हाँ सही बात। नहीं वैसे आजकल फॉरेन में देखा है काफी बॉल्ड बॉल्ड एक्टर्स हैं जो काफी वायरल हैं।
वो तो कुछ तो मुझे पर्सनैलिटी को बॉल्डनेस ज़्यादा सूट करती है।
हाँ, विन डीजल मेरे फेवरेट एक्टर्स में से हैं जिन काफ़ी पसंद आते हैं।
एब्सोल्युटली। हाँ।
आ, कई और कॉमन क्वेश्चन है, हम बाल कटवाने जाते हैं तो अक्सर सलून वाला कहता है कि सर आ, हर बार इनफैक्ट सभी से कहता है आप डेढ़ सौ रुपये के बाल या दो सौ के बाल कटवाते हैं तो कहता है सर ये पाँच सौ वाला स्पा करा लीजिए, जितनी आप जाएँगे उसको उसी रेशो पे बढ़ा दीजिए जितनी अच्छी जगह जाएँगे आप।
हम्म। हाँ, हाँ। जी।
सो, वो उससे फर्क पड़ता है कि आपके बाल बच जाते हैं, आपके बाल टूटेंगे नहीं, मजबूत हो जाएँगे, इससे फर्क पड़ता है?
कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये हेयर स्पा एक फील गुड चीज़ है कि आप कराओ, आप रिलैक्स होके मसाज होगा, आपको मज़ा आएगा, बालों की सुगंध अच्छी आएगी कुछ देर के लिए। लेकिन इससे बाल हेयर फॉल में, हेयर प्रॉब्लम में और पैसा भी जाएगा, आपको मज़ा आएगा, उन पे पैसा जाएगा।
और उसके खाते में पैसा जाएगा, बट सच में ऐसा है क्योंकि हर हाँ। हर जितने भी आप हेयर वालों के यहाँ जाएँगे सभी आपसे कहते हैं आप सर आप स्पा करा लीजिए, दो दो राउंड करवा लीजिए, एकदम बाल फर्स्ट क्लास हो जाएँगे।
हम्म। हाँ। हाँ, ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो अगर आप उस उस लिहाज से करा रहे हैं तो अपने पैसे बचाइए।
मतलब सिर्फ दिल को गालिब का ख्याल अच्छा है।
हाँ, भाई Hair Loss पेशेंट तो ऐसा है कि अब जो कुछ सलाह दे दे वो तो मान ही लेता है।
आई मीन ये थोड़ा शॉकिंग है।
हम्म।
एक बहुत कॉमन क्वेश्चन मुझसे कहा गया था, आ, ये नए लड़कों का बहुत सारा सवाल है, क्या मैस्टरबेशन से बाल झड़ते हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ये ये बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है और और बहुत रिलेवेंट है, क्योंकि मैस्टरबेशन को लेके खासतौर से न सिर्फ Hair Loss, बहुत सारी मिथ है, कमज़ोरी आ जाती है और इम्पोटेंसी आ जाती है, तो ऐसा कुछ होता नहीं है। तो masturbation is as normal as sex, जितना नॉर्मल सेक्स है उतना नॉर्मल मैस्टरबेशन है।
फील गुड,
Feel good. तो आप मैस्टरबेशन और Hair Loss का कोई भी रिलेशन नहीं है अनलेस आप एक अलग लेवल पे चले गए हो।
मतलब अति किसी चीज की
अति अति कर रहे हैं तो अलग बात है, लेकिन अदरवाइज कोई भी, और ये बहुत कॉमन यंग लड़के जो 16-17 साल के लड़के जो मेरे पास आते हैं काफ़ी ये पूछते हैं।
नहीं तो क्या ये सिर्फ इसलिए उड़ा दी क्योंकि उसी टाइम बाल भी टूटते रहते हैं शायद?
मे बी एक शायद वो हो क्योंकि वही एक एज होती है हेयर थिनिंग और Hair Loss की भी। और लेकिन लेकिन ये आ, मतलब मीडिया में और इंटरनेट पे ये Let's say wrong information बहुत ज़्यादा है मास्टरबेशन को लेके कि मास्टरबेशन से वीकनेस आ जाती है और मे बी पहले चल रही हो, पहले से चल गई हो, लोग अपने बच्चे नहीं चाहते हैं कि हमारे बच्चे मास्टरबेट करें किसी यंग एज से, तो शायद वहाँ पे एक डिस्करेज करने के लिए से चाय पीने से काले हो जाओगे, तो ये सब ऐसा कुछ होता नहीं है।
हाँ।
तो मे बी वहाँ पे कुछ शुरू हो गई हो जिससे वो धीरे धीरे ओवर द ईयर्स ये बढ़ गया।
बिल्ली रास्ता काटी क्रॉस करोगे तो कुछ अपशकुन होता है।
अब हाँ, वही सुपरस्टिशंस तो अब सब कोई जवाब नहीं है, बट मास्टरबेशन का एक्चुअली कोई लिंक नहीं है Hair Loss का।
हाँ। दैट्स ह्यूज, ये बहुत बड़ी बात है। आ, क्या खाएं तो बाल झड़ने कम हो सकता है?
तो हमारे डाइट में अभी हमने वही डिस्कस किया था, प्रोटीन अच्छा हो और विटामिन ए, आयरन और omega three fatty acids.
Okay, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और है। आजकल हमने देखा है कि यूथ में स्पेशली सारे बाल जो हैं वो कलर करवा लेते हैं, लाल, पीले, नीले, गुलाबी और अलग-अलग तरह से करा, हाँ, हाईलाइट करवाते हैं और काफ़ी लोगों को कूल लगता है, काफ़ी लोगों को छपरी लगता है।
हम्म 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 हाईलाइटिंग, हाँ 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 हाँ।
लेकिन इससे इतर एक सवाल लोगों के आम आम इंसान के मन में आता है कि क्या हाईलाइट करवाने से बाल को बालों पर असर पड़ता है?
um, तो बालों के रूट पे कोई असर नहीं पड़ता, तो बाल का झड़ना या Ganjepan पे कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन जो बाल पे कलर लग रहा है और पर्टिकुलरली अगर आप लाइट करवा रहे हो, उसमें क्या होता है पहले ब्लीच किया जाता है फिर कलर चढ़ाया जाता है। अगर आप ब्लैक हेयर को ब्लॉन्ड करवा रहे हो फॉर एग्जांपल, तो उससे बालों की क्वालिटी, जो उस समय जो बाल था जिस पे कलर लगाया गया है, उसकी क्वालिटी थोड़ी सी खराब होती है, रूखा आता है, उसकी ब्रेकेज ईजिली हो जाती है।
हम्म।
बट अगर आपको अच्छा लगता है तो मैं अपने पेशेंट्स को मना नहीं करता हूँ, अगर आपको उससे खुशी मिलती है तो आप करवा लीजिए, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत डैमेज होता भी है तो चार पाँच महीने बाद वैसे ही नए बाल आ जाने हैं।
मतलब ऐसा नहीं कि बाल आपके बिल्कुल ही झड़ने शुरू हो जाएंगे, टूट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे।
ऐसा कुछ भी नहीं है, हाँ ऐसा कुछ नहीं, बस एक ही मैं मना करता हूँ, रीबॉन्डिंग या स्ट्रेटनिंग ज़्यादा ना कराएं, उससे एक्चुअली बहुत ज़्यादा हेयर फॉल देखा जाता है, क्योंकि उससे बालों की क्वालिटी खराब होती है।
ओके। जो गर्म
गरम फिर भी कभी-कभी चल जाता है, जो पार्लर में रीबॉन्डिंग करवा लेते हैं बिल्कुल, वो थोड़ा सा डैमेजिंग है बालों के लिए।
हम्म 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 ओके। आ, सर्दियों में डैंड्रफ के लिए क्या करें?
सर्दियों में एक तो वही शैम्पू करने से आधे घंटे पहले ऑयल लगा लें, उससे आपका काफ़ी आपको रिलीफ मिल जाएगा। घरेलू उपचार में आप लेमन और दही का एक मास्क बना के वो लगा सकते हैं, और ज़्यादा हो जाए तो कीटो कीटोकोनाजोल शैम्पू यूज़ करें, नहीं तो आए।
ये दही मट्ठा नींबू काम करता है?
थोड़ा बहुत डैंड्रफ में तो काम करता है, बिल्कुल।
ओके। एक और ऑप्शन हमने देख रहा था कि जो आजकल लोगों में एक ट्रेंड चला है पैच लगवाने का।
हम्म।
सो पैच लगवाना, अगर आप टकले हैं, आपके बाल नहीं हैं, वो ज्यादा अच्छा ऑप्शन है, सेफ ऑप्शन है, चीप ऑप्शन है, या हेयर ट्रांसप्लांट करना शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों के हिसाब से?
हम्म। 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 तो अगेन कई लोगों को लगता है कि hair weaving hair transplant same है, दोनों अलग है। हेयर वीविंग हेयर पैच है और हेयर ट्रांसप्लांट सर्जिकल है। दोनों के अपने फ़ायदे नुकसान होते हैं। तो ज़्यादातर लोग प्रेफर करते हैं कि एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन मिल जाए, जो नेचुरल रहे, जो अच्छा दिखे, तो वहाँ पे हेयर ट्रांसप्लांट आता है। कई लोग प्रेफर करते हैं कि नहीं हमें इंस्टेंट चेंज चाहिए। कई लोगों में हेयर ट्रांसप्लांट हो ही नहीं सकता क्योंकि उनके मेडिकली वो फिट नहीं है, या जितने डोनर एरिया रेसिपिएंट एरिया में मिसमैच है, तो फिर उसमें विग सही होता है। बट पर्सनली स्पीकिंग जो मुझे लगता है, हेयर ट्रांसप्लांट के पेशेंट ज़्यादा खुश रहते हैं क्योंकि जो कॉन्फिडेंस आता है नेचुरल खुद के बाल का, वो एक अलग लेवल का आता है। पैच में आपको मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा है, हर महीने खर्चा है, हर 6 महीने बाद पैच चेंज कर लेते हो, तो अगर हम 5-10 साल में देखें तो पैच में ज़्यादा खर्च होता है।
तो जैसे मैं एक एग्जांपल देना, कौन-कौन से एक्टर्स आपकी नज़र के, आप, आप बेहतर पहचान सकते हैं, पैच वाले हैं या Hair transplant वाले हैं, सेलिब्रिटीज, उससे क्या है लोगों को पता लग जाएगा, एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा पहचानने में।
अ, आज हाँ। हाँ, देखिए जहाँ तक लगता है अ, अमित मिस्टर अमिताभ बच्चन वो पैच यूज़ करते हैं, अ, मिस्टर कपिल शर्मा पैच यूज़ करते हैं और भी बहुत सारे एक्टर हैं जो पैच यूज़ करते हैं। तो ठीक है, यू नो because
और जो Hair transplant वाले हैं
hair transplant में रणबीर कपूर काफ़ी फेमस हैं, सलमान खान का Hair transplant काफ़ी पॉपुलर हो रखा है, ये लोग का Hair transplant.
और इनके इफेक्ट काफी अच्छे हैं।
अब सामने है।
एक, एक सवाल मेरे मन में और आता, कई लोगों ने कहा कि आजकल एक नया ट्रेंड चला, आगे की लाइन जो है वो आप Hair transplant करवा लीजिए लाइन करने के लिए, क्योंकि वो दिखाई पड़ती है, आ, उसमें अगर आप पैच तो चोरी पकड़ी आती है, और पीछे के जो बाल आपके हैं वहां लोग पैच लगवा लेते हैं
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल। हाँ, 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 फिर पकड़ आते हैं। हाँ, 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 और ये बहुत स्मार्ट होता है, पर्टिकुलरली जिनमें बॉल्ड एरिया बहुत बड़ा है, ट्रांसप्लांट नहीं हो सकता है, जिनको हर जगह घना और उनको हर जगह घनापन चाहिए। तो ये बहुत स्मार्ट आइडिया होता है कि आप फ्रंट में ट्रांसप्लांट करा लें, जिससे नेचुरल लुक आए और पीछे एक पैच पहन लें। उससे मेंटेनेंस तो है, लेकिन आपको वो घनापन मिल गया जो सिर्फ Hair transplant शायद आपके केस में ना दे पाए।
और आ, सामने वाला पहचान भी नहीं पाएगा कि ये नकली बाल है असली बाल है।
बिल्कुल, बिल्कुल, और ये काफ़ी पॉपुलर हो रहा है ये।
ओके, एंड आई थिंक काफी लोग इस पे जा रहे हैं, इसीलिए काफी लोगों के बाल अब आपको एक्टर्स इसीलिए टकले नजर नहीं आते हैं, आम लोग ज्यादा टकले नजर आते हैं।
बिल्कुल। हाँ, अब अब बॉल्ड बॉल्डनेस इज़ नॉट अब वो मजबूरी नहीं है, इट्स अ चॉइस.
तो अब, अब ओके, इट्स अ चॉइस, ये अच्छी बात है।
हाँ।
तो लोग आपके पास जो आते हैं अब क्या वो कॉन्फिडेंट होते हैं?
हुँ।
क्योंकि मैंने यहाँ देखा तमाम सेलिब्रिटीज इस बात को एक्सेप्ट करने में भी परहेज नहीं कर रहे कि उन्होंने Hair transplant कराया है।
हुँ। नहीं, अब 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 it's not a taboo anymore अब टैबू कहाँ है? अब तो इतना पॉपुलर, इतने अवेयर हो गए हैं सारे और जैसे आप कोई भी बीमारी का आप करवाते हो, आप Hair Loss के लिए भी करवाते हो, इसमें कोई टैबू या छिपाने वाली बात नहीं है, उसमें कुछ
महिलाओं में Hair transplant का क्या सिस्टम है, अ, कितने स्टेजेस हैं, कैसे बाल झड़ते हैं?
हुँ।
क्योंकि आमतौर पर हम मानते हैं कि महिलाओं के बाल रहते हैं, पुरुषों के चले आते हैं, महिलाओं के रहते हैं।
जी। जी। हुँ, हाँ, क्योंकि मेल हार्मोन कम है, तो इसलिए अ, लेडीज़ अ अ, फीमेल्स में बॉल्डनेस रेयरली आती है, रेयरली, इसलिए ट्रांसप्लांट भी बहुत रेयर है फीमेल्स के लिए। हम लोग जनरली करते हैं जिनका अ, पैदाइशी चौड़ा माथा है या जो बहुत टाइट पोनी बांधती हैं, धीरे-धीरे माथा चौड़ा हो गया, उनमें नई हेयर लाइन बनाने के लिए, जिसको हम लोग फोरहेड शेपिंग बोलते हैं, उसके लिए Hair transplant काफ़ी सक्सेसफुल है लेडीज़ में। बट वो जो Hair Loss के लिए रेयरली नीडेड होता है लेडीज़ के अंदर Hair transplant.
नहीं, बट मैंने कई सारी महिलाओं को देखा है जिनकी चोटी बहुत पतली सी होती है, काफी कहती हैं एक जमाने बड़े घने बाल थे, अब मुट्ठी भर बाल बचे हैं।
हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, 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 मुट्ठी बाल। तो उसमें दवाइयाँ की जाती है, नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट किया जाता है ताकि बाल इंप्रूव हो जाएँ। Hair transplant सिर्फ उस एरिया के लिए है जहाँ पे बाल नहीं है। बाल पतले हैं, बालों को मोटा करना है तो हमें दवाई करनी है।
तो महिलाओं में जैसे क-, इस बीच में देखा, मेरी मॉम को देखा, उनको इश्यूज हुए कि यहाँ उनके बाल काफी कम होने लगे, उन्हें लगा सडनली नोएडा का पानी या क्या रहा।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
सो वो बाल, आ, ट्रीटमेंट के थ्रू आएंगे, ट्रांसप्लांट के थ्रू आएंगे, मेडिसिन के थ्रू आएंगे।
उसमें क्या होता है कि कुछ ऐसी रूट्स होंगी जो चली गई हैं, वो अब नहीं आएँगी।
ओके,
लेकिन इतने सारी रूट्स हैं, जैसे आप मैम की बात कर रहे हो, तो वो हम लोग दवाई देंगे तो वो रूट्स थिक हो जाएँगी, जिससे उनको काफ़ी इंप्रूवमेंट लगेगा अपने ओवरऑल बालों में।
हम्म,
लेकिन लेडीज़ के अंदर ट्रांसप्लांट बहुत, बहुत सर्टेन पिक्यूलर सिचुएशंस में ही किया जाता है।
ये प्याज का रस वस काम करता है?
थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत, लेकिन जितना हाइप बना दिया गया है इतना नहीं है। आप इस पर डिपेंड मत बनिए, लेकिन जो कर सकता है उसको ज़रूर करना चाहिए। 2-3% रोल है।
ओके, दुबई में, यूएसए में या इंडिया में हेयर ट्रांसप्लांट कराना हो कहाँ करवाएँ?
दुनिया इंडिया करा रही है। इंडिया is कॉस्ट कॉस्ट में तो इंडिया में मैं कहूँगा कि 20% ऑफ द कॉस्ट जो आप किसी यूएसए, दुबई या यूके में दोगे, क्वालिटी वाइज
फर्क कितना पड़ता है इनकम पैसों के वाइज? मतलब अगर वहां 10 लाख दे रहे हो तो यहाँ 2 लाख रुपए दोगे आप।
एग्जैक्टली ऑलमोस्ट इतना ह्यूज ह्यूज डिफरेंस है, क्योंकि हमारी डेमोग्राफिक्स, हमारा जो लेबर फोर्स है वो इस तरह की है कि हम लोग कम कॉस्ट में कर लेते हैं।
काफी काफी डिफरेंस है। और क्या इंडिया का जो हेयर ट्रांसप्लांट है वो यूएस के मुकाबले सेफ है?
सेफ्टी वाइज दोनों जगह अच्छा है, सेफ वहाँ भी है, सेफ यहाँ भी है।
इक्वल है।
रिजल्ट जो हम लोग देखते हैं अब इंडिया के हेयर ट्रांसप्लांट रिजल्ट एक नेक्स्ट लेवल आता है। अभी हमारी एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी जो पहली बार इंडिया में हेयर ट्रांसप्लांट की हो रही थी, उसमें हम लोगों ने अपना रिजल्ट शोकेस किया, इंडियन डॉक्टर्स ने अपना रिजल्ट शोकेस किया एंड दे वर अमेज्ड कि ये भी हो सकता है, इस तरह का रिजल्ट आ सकता है। आई एम टॉकिंग अबाउट जो डॉक्टर्स बाहर से आए थे, यूरोप से, यूएसए से, दुबई से आए थे, they were really happy and amazed to see the work that Indian doctors are doing.
मतलब दोबारा हम कह सकते हैं तेरे जुल्फों की
100%।
ओके, कोई मैसेज आप देना चाहते हो? क्योंकि बहुत सारे सवाल आएंगे लोगों को, आप जाते आते कोई मैसेज अपना आ, हमारे फैंस को, व्यूअर्स को देना चाहते हो?
जी। तो एक तो यह है कि अगर आप में Hair Loss हो रहा है व्यूअर्स तो टेंशन ना लें, क्योंकि टेंशन से ये और बढ़ता है और अब काफ़ी अच्छे और रिलेटिवली सेफ ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं। तो अगर आपको अपने बालों का कंसर्न है तो आप डेफिनेटली एक अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट से परामर्श ले सकते हैं और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होने के काफ़ी अच्छे चांसेस हैं। बॉल्डनेस अब कॉमन हो गई है, कई लोग अपने बच्चे अपने Hair Loss को, अपने बॉल्डनेस को लेकर डिप्रेशन में चले जाते हैं। इतना भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपके लिए आपका कैरेक्टर, आपकी एजुकेशन और आपका करियर वो कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी ओवरऑल हेल्थ कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बालों से। और अगर आप ऑब्सेसिव हो जाएंगे तो मेंटल हेल्थ, मैंने देखा है कि आजकल काफ़ी बच्चे मेंटल हेल्थ इशू आ रहे हैं बिकॉज ऑफ हेयर। तो इतना आप सीरियसली ना लें बालों को, कई बार एक्सेप्टेंस भी अच्छी चीज़ होती है। और जब आपको लगता है कि नहीं इट्स अ कंसर्न, जैसे मैं बताया कि बॉल्डनेस इज अ चॉइस, ठीक है, अगर आप कंफर्टेबल हैं ग्रेट फॉर यू, अगर आप अनकंफर्टेबल हैं,
जैसे अक्षय खन्ना ने नहीं करवाया या रजनीकांत ने नहीं करवाया,
हाँ, कम दे आर कंफर्टेबल तो दैट्स द बेस्ट, आप दैट्स ग्रेट. बट अगर आपको लगता है कि ये कंसर्न है तो देर आर सॉल्यूशंस अवेलेबल जो कि आप बहुत अच्छा रिजल्ट और अच्छी सेफ्टी के साथ आप करवा सकते हैं।
और अगर आपसे कांटेक्ट करना तो कैसे करें?
तो बस हमारी डिटेल नीचे आ रही है, सो भी आप हमें वेबसाइट के थ्रू, फ़ोन के थ्रू, ईमेल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं।
ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और उम्मीद है कि बालों को लेकर जितने भी सवाल जवाब होंगे वो आपके मिल गए होंगे।
Thank you, thank you Shubhankar.
अगर कोई सवाल आपको लगता है कि अभी भी रह जाते हैं और वो सवाल हमने नहीं पूछे तो आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालिएगा। हम कोशिश करेंगे कि एक और सेगमेंट हम कभी देर सवेर करें जहां पे वो सवाल हम पूछें जो इस वीडियो को देखने के बाद आपके जहन में आए थे। बाकी डॉक्टर साहब से कॉन्टैक्ट करने के लिए कॉन्टैक्ट डिटेल हमने नीचे दे दी है और हमारे साथ भी आप जुड़े रहिए। ऐसी तमाम हस्तियों से आपको मिलाते रहेंगे और बहुत सारी बात है जो कहते जाएंगे बतकही के अगले एपिसोड में। नमस्कार।